Are we live, बच्चा party?
Yes sir.
Yes. Are we live, बच्चा party?
Yes sir.
Are we live, बच्चा पार्टी?
Yes sir.
क्या हम लाइव हो चुके हैं बच्चा लोग?
Yes sir.
वो भी क्या दिन थे। सही है यार, हमारी आवाज़ ही गूंज रही है, स्पीकर में कनेक्टेड है। चलो बढ़िया शानदार बच्चा पार्टी, आवाज़ आ रही है ना हमारी परफेक्टो? यहीं से हमको पता चल गया, अपनी आवाज़ सुन के हमको लग गया।
Yes sir.
That's a greato my dear बच्चा party, that's a greato, that's a greato and that's a greato. So hello बच्चा पार्टी, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल एंड केम छो। वेलकम टू वेदांतु का made easy platform. This is your master teacher Baba SSP Sachin Upadhyay, physics faculty, master teacher on Vedantu, my dear student, welcoming you all in my धमाकेदार series, the 35 days, 30 days का free crash course on the first time in the history of Vedantu Made Easy family, my dear student. My entire team is working hard for all of you, starting from Rajni ma'am, if I talk about Vinay Sur sir, if I talk about Ujjwal Piyush sir, Bhumika ma'am, Meenakshi ma'am, Baba SSP and हम सबके पूजनीय आदरणीय अरविंद भैया। हम सब लोग उन्हीं के गाइडेंस में काम कर रहे हैं बच्चा लोग। 30 डेज का फ्री Crash Course है, आज चौथा दिन है और आज करने वाले हैं एंटायर कार्य, ऊर्जा और शक्ति। हिंदी में इसे कहते हैं कार्य, ऊर्जा और शक्ति। वेल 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 चैप्टर है work power and energy. कितने सारे चैप्टर्स कवर करने बाकी हैं बच्चा लोग, बहुत सारे हैं। एक एक दिन आएगा, सारे के सारे चैप्टर्स खत्म कर जाएंगे। आज भी वन शॉट वीडियो है, पूरी रात पढ़ने का मौका है बच्चा पार्टी, 9 से 11:30 बज सकता है। तो कृपया अपने साथ एक खूबसूरत सी पानी की बॉटल लेकर के बैठिएगा और इसके साथ और कुछ भी लेकर के नहीं बैठिएगा। खाने की कोई भी चीज़ वर्जित है बच्चा लोग, उसका रीज़न है ये समय सही नहीं है खाने का, ठीक है। सो बच्चा party, you guys are ready for the session?
Yes sir.
A very good evening to all of you and how's the josh my dear बच्चा लोग?
Hi sir.
Thank you so much, thank you so much for joining the session. How's the josh?
Hi sir.
How's the josh?
Hi sir.
Well, आज मेरा जोश और भी ज़्यादा डबल है क्योंकि मैंने जिम जाकर के एक्सरसाइज कर करके कर करके कर करके कर करके बच्चा पार्टी कर करके अपना क्रैम्प सही कर लिया। मतलब आज के बाद पेन जो है वो 2 से 3% का ही है, पर जब बहुत ज़्यादा पेन था तब नहीं छोड़े थे, तो आज काहे छोड़ेंगे, ठीक है। बूम बूम चिटी बच्चा भी यहाँ पर आई है, क्या बात है। Yes my dear student, this is day 4 and complete work energy power. चलिए देखते हैं कौन कौन बच्चा लोग हमारे आज के इस ब्यूटीफुल सेशन को ज्वाइन कर चुके हैं। एंड माय बच्चा पार्टी इज देयर।
ओके, सो पहला काम आप लोगों को करना है बच्चा लोग, फटाफट से session को लाइक कर दीजिए। session को लाइक करने का मतलब है आप लोग अपना प्यार देते हो बच्चा लोग, तो बहुत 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 ज़्यादा इंस्पिरेशन मिलती है। यहाँ पर संख्या दिखाई दे रही है 151, बट ये ऐसे फिंगर करो ना बच्चा लोग तो सुपर फास्ट रजनीकांत सर की स्पीड में ना धड़ाके के साथ ये 300-400 पार हो जाना चाहिए। चलो देखते हैं कितने जल्दी करते हो। 3, come on hit the like button, 2, अरे हाँ 200 ही पहुंचा है। लास्ट बच्चा लोग जल्दी से हिट द लाइक बटन। जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया उनको भैंसों वाला इंजेक्शन मिलेगा, इसलिए जल्दी से लास्ट। तुमने पहुंचाया नहीं यार, दिल तोड़ दिया मेरा, कोई नहीं, चलो फटाफट करो एंड जल्दी से शेयर कर दीजिएगा बच्चा लोग। आज हम लोग करेंगे पूरा का पूरा work power and energy. जरा देख लेते हैं हमारे बच्चा पार्टी का चैट सेक्शन में क्या वार्तालाप चल रहा है। अब एंगेजमेंट से ऊपर आ जाओ बच्चा लोग, तुम्हारा भी एंगेजमेंट एक ना एक दिन भगवान जरूर कराएंगे, क्या बोलते हैं बच्चा लोग। और समय से पहले हमेशा कहते रहना संसार मोह माया, इसलिए आपको बहुत सही मिलेगी। <laughs> ठीक है, ओके, सो माय ऑल बच्चा parties are there. Okay, how's the जोश बच्चा लोग?
Hi sir.
How's the जोश everyone?
Hi sir.
How's the जोश?
Hi sir.
How's the जोश?
Hi sir.
How's the जोश?
Hi sir.
That's great my dear बच्चा पार्टी, लवली लवली लवली। सो कौन कौन आ चुका है आज के session में? ब्यूटीफुल प्यारे से session में वी हैव आकांक्षा पंडित, पहले नाम दिख जाता है पगली का, रोशन मानसी, राशि अग्रवाल, सोलंकी, ईशान जोशी, सृष्टि, ईशान, सोनू सोलंकी, ईशान जोशी, Sweetu girl, Divya, Sagar, Rahul, I can see the lots of name of the students. चलिए बहुत बढ़िया। Archana, a big hello to all my बच्चा लोग एंड अ बिग टाइट जादू की झप्पी टू ऑल माय प्यारा प्यारा बच्चा लोग। Thank you for joining the session, thank you, thank you, thank you so much. Okay, कुछ बच, एक बच्चा प्यारा सा कह रहा है कि सर सर्कुलर मोशन, बच्चा सर्कुलर मोशन का एक अलग session आएगा, चिंता नहीं करिए, ठीक है। सर्कुलर मोशन का एक डिपार्टमेंट अलग से हम लोग रखे हैं। जैसे आज work power energy में अगर सीबीएसई पॉइंट ऑफ व्यू से देखो तो कोलिजन आ जाता है, लेकिन आज कोलिजन नहीं, कोलिजन का एक अलग सेगमेंट आएगा, एक अलग क्लास आएगी, ठीक है। इसलिए thirty two thirty five days बोला है। ऑलराइट, चलो दैट्स ग्रेट माय डियर बच्चा पार्टी। सो ऑल गुड, सब बढ़िया, एकदम शानदार, भौकाल मचा रहे हो ना NEET के अंदर अपने बाबा एसएसपी के साथ। session की संख्या, लाइक वाली संख्या मुझे कम दिखाई दे रही है बच्चा लोग, प्यार की संख्या बढ़नी चाहिए आपके। 299 है, 1000 दिखेगा वो तो मुझे पूरा भरोसा है। यार ये क्रैम्प को पता नहीं क्या हो जाता है, जैसे ही रात के 9 बजते हैं मैं थोड़ा सा एक्साइटेड होता हूँ, ये ससुरा फिर दर्द चालू कर देता है। थैंक यू बच्चा फॉर द 313,000 होना चाहिए। हाँ जी, कोई नहीं, अपने पढ़ेंगे। अब आप मुझे एक बात बताओ बच्चा लोग, आपने अभी तक चैप्टर 1 हमारे साथ किया, चैप्टर 2 किया, चैप्टर 3 किया फिजिक्स में, मजा आया सभी को? मजा आ रहा है एकदम? पीवाईक्यूज बन रहे हैं आप लोगों से। Do let me know in the chat section, write down in the chat section.
Everybody is enjoying the class of crash course, timing 9 से 11। और अब आपको VEDANTU MADE EJEE, जो कि अपना परिवार, अपनी फैमिली है, S S P N family, Vedant family, मजा आ रहा है पढ़ने में बच्चा लोग, क्योंकि सारे के सारे हमारे जो टीचर्स हैं, स्टार्टिंग फ्रॉम मॉर्निंग 8:45 रजनी मैम के सेशन से लेकर के बच्चा शाम के आपके बाबा एसएसपी तक, अरविंद भैया तक, सब कुछ आप लोगों के लिए चल रहा है, है ना। पूरा का पूरा NEET 2021 का Crash Course 2022 वाले बच्चों को ही पढ़ाएंगे, 23 वालों को भी पढ़ाएंगे, लेकिन पहला टारगेट है 2021 के बच्चों पर। Yes, that's great, superb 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 superb, बहुत अच्छे। Semiconductor Suranjana is also there, मजा आ रहा है सर, बहुत बढ़िया बच्चा, बहुत बढ़िया। राशि अग्रवाल, ब्यूटीफुल हार्ट्स एंड बंदर का फोटो, बहुत बढ़िया, ठीक है। चलिए, केमिस्ट्री के लिए आप लोग क्यों नहीं पढ़ रहे हो? I don't know, you people are saying chemistry. बच्चा उज्जवल पीयूष सर की क्लास ना जब मैं पढ़ा रहा था 4 बजे, उस टाइम पे हम लोगों ने रखा है, बहुत बेहतरीन तरीके से करा रहे हैं, उनको गाइड करते हैं अरविंद भैया, तो जरूर आप उनके सेशन को ज्वाइन करो, है ना। इस मेड इजी प्लेटफॉर्म से अलावा आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी सब कुछ आपको इसी प्लेटफॉर्म पर मिल जाएगा। जेईई मेंस वाले भी देख सकते हैं, ठीक है। ये पूरा Crash Course हमारा है, हाँ जी, FREE है Crash Course, वही यूट्यूब के लिए आपको कुछ भी पे करने की जरूरत नहीं है, नोट्स भी हम आपको दे देंगे। Sweet you girl is saying sir I am sick but still I am live because of the session, salute my dear student. चलो दैट्स ग्रेट बच्चा लोग, सो एकदम फुल जोश के साथ क्लास को स्टार्ट किया जाए बच्चा लोग। ग्रेट, मुझे क्लास के अंदर संख्या में कमी दिखनी नहीं चाहिए बिल्कुल भी बच्चा पार्टी, और मुझे पूरा भरोसा है कि ये संख्या एकदम लास्ट तक मेरे साथ रहेगी। 400 प्लस बच्चा पार्टी, 500 प्लस बच्चा पार्टी, 600 प्लस बच्चा पार्टी। यस, चलिए एक बिग हाई फाई दे दीजिए सेशन स्टार्ट करने से पहले। क्यों मैं आप बिग हाई फाई बच्चे लोग?
Yes sir.
बिल्कुल लवेश वर्मा, जोश कम नहीं होना चाहिए मेरे प्यारे future doctors. Give me up sir, हाथ की रेखाएं दिखा रहे हो क्या? नहीं बच्चा, हाथ की रेखाएं दिखाने के साथ साथ हाथ में देखो वो भी हो गया है, छाले पड़ गए जिम करते करते। ओके सर, थैंक यू बच्चा Nikita, thank you to all my बच्चा party. Yes, thank you for giving me a big वाला thumbs up, great, awesome energy and lovely energy. Shukla ji कृपया करके स्थान यहाँ ग्रहण करें, धन्यवाद, भगवान आपका भला करे।
Yes sir ji. Yes sir ji.
और डोर दोनों बंद कर दीजिए अच्छे से, कोई भी बाहर का चोर और यहाँ ना आ जाए, यहाँ चोरी बहुत होती है।
Phone आ जाता है।
ओके, चलो मेरे प्यारे बच्चा पार्टी, तो स्टार्ट किया जाए, एक बार जयकारा हो जाए, बोलिए श्री अम्बे मात की।
जय।
हाउस द जोश बच्चा लोग, हाउस द जोश, My all S S P N lions, my all Vedant lions, अब तैयार रह जाओ आप।
Hi sir. Hi sir.
आज आपका work power and energy का जितना भी क्वेश्चन आता है ना NEET में, जिस तरीके की भी प्रॉब्लम्स पूछे जाते हैं ना, वो सब कुछ मैं आपको सिखा दूंगा। हम प्रॉब्लम्स भी करेंगे, कॉन्सेप्ट्स भी करेंगे and very very important questions भी करने वाले हैं। तो you guys are ready for the session?
Yes sir.
चलो ग्रेट बच्चा लोग, बने रहिएगा, ठीक है, कहीं जाने की जरूरत नहीं। और ये संख्या 383 बढ़ते रहना चाहिए, और वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा जिन लोगों ने अभी तक नहीं किया है बच्चा लोग। तो हमारा कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया, कने बानी कोने बानी कोने बानी एने बानी। चलिए बच्चा पार्टी तो स्टार्ट करते हैं हमारा 30 डेज का FREE Crash Course जो कि यूट्यूब के प्लेटफॉर्म पर VEDANTU MADE EJEE के प्लेटफॉर्म पर चल रहा है। सारे के सारे टीचर्स आपके लिए हार्डवर्क कर रहे हैं। अपने बारे में छोटा सा इंट्रोडक्शन दूं बच्चा लोग तो बहुत ही प्यारा सा, हम हमेशा एक बात कहते हैं कि फिजिक्स को रटने की जरूरत नहीं है, फिजिक्स को फील करने की जरूरत है। Because once you start learning the physics by clearing the concept of it, day will come in life when you realise that you are in इश्क मोहब्बत विद फिजिक्स my dear बच्चा party. Myself Sachin Upadhyay, master teacher on Vedantu my dear बच्चा लोग। फिजिक्स को आसान करने का जिम्मा उठाते रहेंगे और एक बार जोरदार तालियां बजा दीजिए हमारी इस पूरे एंटायर टीम के लिए। देखो बच्चा, अभी विनय सर इलेक्ट्रोस्टैटिक से स्टार्ट किए हैं, ठीक है। सर ट्वेल्थ का पढ़ा रहे हैं, मैं इलेवेंथ का नीट चला रहा हूं। जैसे ही सर का ट्वेल्थ खत्म होगा, हम यहां से इलेवेंथ समाप्त करेंगे, सर ट्वेल्थ, इलेवेंथ पे आ जाएंगे, हम ट्वेल्थ पे आ जाएंगे, तो आपको दोनों टीचर से पढ़ने का मौका मिल जाएगा। रजनी मैम सुबह में आ जाती हैं, सुबह में जिन बच्चों को पढ़ना है वो, मीनाक्षी मैम का टाइमिंग आप सब जानते ही हो बच्चा, भूमिका मैम आफ्टरनून में दो बजे से लग जाते हैं। एंड ये रहे आपके केमिस्ट्री के उज्जवल पीयूष सर, बहुत अच्छे तरीके से पढ़ा रहे हैं बच्चा पार्टी, ट्रस्ट मी मजा आ जाएगा। सेशन जरूर ज्वाइन करिए, चार बजे से सर लाइव आते हैं। और अरविंद भैया के मोटिवेशन तो रात को आते ही हैं, वो कहते हैं ना, कल महेंद्र सिंह धोनी का बर्थडे भी था, तो हमारे सबके कैप्टन कूल वही हैं। अब voice captain, vice captain, voice captain जो कहना है कह दीजिए, आपके बाबा एसएसपी हैं, तो पीछे से मुझे सिखाते रहते हैं स्टंप के पीछे से, चीकू उधर तेरी गर्लफ्रेंड खड़ी है क्या, उधर मत देख, बॉल फेंक। तो वैसा वाला सीन चल रहा है। तो अरविंद भैया के गाइडेंस में हम सब काम कर रहे हैं, ठीक है। By the way we all are a huge fan of Arvind भैया, मुझे पूरा भरोसा है आप सब बहुत प्यार करते हो, है ना। ओके दैट्स ग्रेट। चलिए, तो उनका चीकू यानी उनका बाबा एसएसपी, उनका छोटा भाई अपने इस प्यारे से ब्यूटीफुल VEDANTU MADE EJEE channel को हैंडल कर रहे हैं बच्चा लोग, और आप सबके सपोर्ट की जरूरत है और हम सब मिलकर के नीट में भौकाल मचाएंगे। चलो बच्चा लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करूं नीट के एग्जाम की क्वालिफाई करने की, तो बच्चा नीट को क्लैरिफाई कर, क्वालिफाई करने के लिए जबरदस्त माइंड सेट चाहिए बच्चा लोग, स्ट्रेटजी चाहिए, नोट्स चाहिए, सही समय पर रिवीजन, सही समय पर पूरा सिलेबस खत्म और लगातार मॉक टेस्ट। और ये सब कुछ होता है बच्चा लोग हमारे वेदांतु के प्लस प्लेटफॉर्म पर, जिसे हम वेव प्लेटफॉर्म कहते हैं, जहां पर अमेजिंग टीचर्स आपको एक प्रॉपर बैच में पूरा सिलेबस खत्म कराएंगे, रैंडम कुछ भी नहीं चलेगा। सबसे खास बात कि आप क्लास के अंदर ही अपने डाउट पूछ सकोगे, नोट्स मिल जाएगा, रिवीजन फास्ट तरीके से होगा और मात्र साठ सेशन के अंदर ही आपका पूरा सिलेबस खत्म होगा। सिर्फ फिजिक्स नहीं, जबकि फिजिक्स भी, केमिस्ट्री भी और पूरी बायोलॉजी भी। इस हमारे बैच को ज्वाइन करने के लिए आपका समय है पांच जुलाई, जो कि आज आठ जुलाई है। तीन क्लास गए हुए हैं बच्चा लोग, ज्वाइन कर लीजिए। सिक्स सितंबर तक आपका पूरा सिलेबस खत्म हो जाएगा। सिलेबस खत्म हो गया फिर भी आप उस कोर्स से बाहर नहीं जाओगे, आप लगातार टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हो। इन सब अमेजिंग फीचर्स के लिए आपको देना है सिर्फ छह हज़ार रुपये बच्चा पार्टी, और वो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर के लिंक क्लिक करिएगा, सुनीट कोड लगाना, वरना आपको टेन थाउजेंड पे करना पड़ सकता है। बहुत ज़्यादा सोचने की जरूरत नहीं है।
आपको लग रहा है बाबा एसएसपी के लेक्चर्स इनफ है, यूट्यूब पे मजा आ जा रहा है बच्चा लोग, दैट्स ग्रेट यार, मेरे दिल को छू लिया आप लोगों ने बात। लेकिन थोड़ी सी भी कमी लग रही है ना बच्चा पार्टी की, यार सर हम डाउट आपसे नहीं पूछ पा रहे हैं, यार सर हम नोट्स थोड़ा और प्रॉपर चाहते हैं, यार सर हम टेस्ट हमेशा लगातार देना चाहते हैं, तो बच्चा आपको सिर्फ छः हज़ार रुपये पे करना है फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी के लिए। Crash Course ज्वाइन कर लीजिए। चलो वेदांतु आपसे इंप्रूवमेंट का प्रॉमिस करता है बच्चा लोग। अगर आप हमारे प्रो मेंबर हो, 2022-23 के लिए स्टूडेंट्स हो, ड्रॉप लेने का सोच रहे हो, पूरा ईयर लॉन्ग बैच में आते हो, तो हम आपसे ये वादा करते हैं कि अगर आप 75% क्लास अटेंडेंस देते हो तो बच्चा अगर आपको लगता है इंप्रूवमेंट नहीं हो रहा है तो हम आपके पैसे वापस करने की भी गारंटी देते हैं। लेकिन हमें हमारे काम पर, हमारी पूरी वेदांतु की टीम पर पूरा भरोसा है, एक बार जो बच्चा आएगा वो जरूर जुड़ जाएगा बच्चा पार्टी। चलिए आज इस ब्यूटीफुल पर्सन का फोटो दिखा देते हैं बच्चा लोग, एक बार जोरदार तालियां हो जाएं। इस आ, मैं सच में भगवान का बहुत शुक्रगुजार हूँ यार कि मुझे बहुत अमेजिंग अमेजिंग लोग मिलते हैं। आ, मैं तो हीरो की तरह चलो सामने आ जाता हूँ आप लोगों के सामने, आप सब बहुत प्यार देते हो मुझे, लेकिन सच बताऊं बच्चा तो जितने भी स्लाइड्स बनाए जाते हैं फिजिक्स के, वो खास करके हमारे निखिल बाबा जो है बनाते हैं। Nikhil Kanitkar, one of my close friend in Vedantu, बहुत क्लोज हैं, भाई की तरह हैं, बहुत मस्ती करता हूँ मैं, बहुत चिढ़ाता हूँ इन्हें, <laughs> महाराष्ट्र में रहते हैं और चाहे कुछ भी हो, मैं रात को 12 बजे भी बोल दूँ निखिल मुझे ये वाली स्लाइड के अंदर ये चेंज चाहिए, is always there, yes sir I am going to do that. 3 बजे भी उठाऊंगा, बंदा रेडी हो जाएगा। कई बार हम लोग रात रात भर बैठ करके आप लोग के लिए स्लाइड्स बनाए, तो thank you Nikhil for making this wonderful slides, thank you, thank you, thank you Nikhil. ठीक है, चलिए एक लाइक बनता है बच्चा लोग निखिल बाबा के लिए। ओके ऑल राइट मेरे प्यारे बच्चा, ये मेरी पूरी टीम है। रजनी मैम सुबह में आते हैं बच्चा पार्टी, फिर हमारे फिजिक्स के विनय सूर सर आते हैं, बहुत एक्सपीरियंस टीचर हैं, सीखने को बहुत कुछ मिलता है, बॉटनी पढ़ना है तो हमारी भूमिका मैम है, उज्जवल पीयूष सर हैं बच्चा लोग, मीनाक्षी मैम है, आपके बाबा एसएसपी हैं, and at last don't forget to join our भैया अरविंद भैया की क्लास, जो कि आपको बहुत ब्यूटीफुल तरीके से मोटिवेट करेंगे। Okay so let's begin the class बच्चा पार्टी। हम बात करते हैं हमारे Crash Course में हम क्या-क्या कराते हैं बच्चा लोग, तो देख लीजिए। हम प्रीवियस ईयर के टॉपिक लेते हैं, कॉन्सेप्ट की क्लैरिटी करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं, माइंड मैपिंग करते हैं और बच्चा लोग प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी करते हैं। चलो तो ये रहा हमारा टाइम टेबल। आप में से कितने सारे बच्चे रेगुलर 3 दिन से फॉलो कर रहे हो? <clears throat> 6 सितंबर से पहले नीट कंडक्ट नहीं होगा रेहान मलिक, 100%। सारे बच्चे just write down how many of you are watching this session of Baba SSP and all my team from the day one, from this Monday.
जो बच्चे नहीं देखे हैं ना उनके लिए टाइम टेबल है, जहाँ जहाँ टिक मार्क्स है वो सारे चैप्टर्स पढ़ाए जा चुके हैं और ये सारे वीडियोस के लेक्चर्स जो हैं वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, चेकआउट कर लीजिएगा। 5 तारीख से स्टार्ट हुआ है, जहाँ जहाँ टिक मार्क्स हुआ है बच्चा उसे हम जान से मारने वाले हैं। और इसी तरह से पूरा आपका जो सिलेबस है टाइम टेबल देख लीजिए बच्चा पार्टी, आगे के आने वाले डेट्स में हो जाएगा। ओके, ऑप्टिक्स, न्यूक्लियर, एटम ऐसी देख लो, नहीं तो बहुत सारे लोगों को लगेगा सर आप ट्वेल्थ नहीं कराने वाले हो क्या, तो मेरे टाइम टेबल में सारी चीज़ें हैं बच्चा लोग, electrostatic, atom, nuclei, optics, everything is there, so don't worry, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है। और मैं आपसे ये वादा करता हूँ बच्चा, अगर आप दिल से मेरे लेक्चर्स को फॉलो कर रहे हो ना, दिल से, तो 170 प्लस मार्क्स आसानी से आ सकते हैं, बशर्ते डेली सेशन देखिए, प्रैक्टिस वाले क्वेश्चन जो क्लास में लेता हूँ वो करिए, और साथ में बच्चा चैप्टर के पीवाईक्यूज करिए। जो बच्चा इस चीज़ को दिल से फॉलो कर रहा है ना, दुनिया की कोई भी ताकत नहीं है कि उसे ये मार्क्स लाने से रोक सके। ठीक है, पक्का?
Yes. Yes sir.
चलो तो स्टार्ट किया जाए बच्चा लोग।
Yes sir.
सचिन नायक कुछ ज़्यादा ही रफ्तार में, सर प्लीज़ स्टार्ट फास्ट। बच्चे स्टार्ट ही कर रहे हैं यार, सारी इन्फॉर्मेशन देनी बहुत ज़रूरी होती है आप लोगों के लिए। चलो नोट डाउन करो, ये स्टार्ट हो चुका है आपका। इस चैप्टर से हमारे दो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं हर साल, दो सवाल होता है, और वो दो सवाल कौन से हैं बच्चा? देखो यार, चैप्टर खत्म करना हो ना बच्चा तो हम आसानी से खत्म कर देंगे, आधे घंटे के अंदर भी नहीं खत्म हो जाएगा। लेकिन मैं सिर्फ कॉन्सेप्ट नहीं कराता हूँ, कॉन्सेप्ट के साथ प्रॉब्लम्स भी आपके साथ डिस्कस करता हूँ, प्लस हम एनालिसिस करते हैं बच्चा। एनालिसिस देखिए, टॉपिक 1 वर्क डन से 3 बार सवाल आ चुका है पिछले 10 साल में। टॉपिक 2 है आपका पावर, जो कि 2 बार आ चुका है। टॉपिक 3 से बच्चा लोग work done by the spring 1 बार आ चुका है। ये वो 3 टॉपिक हैं, उसके साथ स्टेबल एंड अनस्टेबल इक्विलिब्रियम 2012 में, पोटेंशियल एनर्जी इन ग्राफ 2011 में, एंड फोर्स डिस्प्लेसमेंट ग्राफ। एक एक सवाल है, मतलब ये कुछ इतना इनका लेवल हम नहीं कह सकते, लेकिन पहले के जो 3 टॉपिक है ना बच्चा, ये बहुत खास है। ठीक है, ये बहुत खास है बच्चा। तैयार हो सारे बच्चे? स्टार्ट करें वर्क डन से। ऑल माय बच्चा पार्टीज आर रेडी? चलो अपना हाथ दे दो सभी लोग एकदम दिल से। आपका बड़ा भाई बाबा एसएसपी आप सभी का हाथ मांग रहा है बच्चा लोग, मेरे सभी प्यारे छोटे भाई बहन, माय ऑल बच्चा party and my all lovely friends, just give me your hand. अगर इस चैप्टर में जरा सा भी प्रॉब्लम है तो मैं आपको इस चैप्टर से प्यार करवा दूंगा, जैसे आपके स्टार्टिंग के 3 चैप्टर से करवाया। Just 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 give me your hands, एकदम दिल से। Great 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 great, shake hand भी कर लिया, लवली। चलिए तो स्टार्ट करते हैं हमारे इस ब्यूटीफुल सेशन को with the very first topic of okay the work done. Yes my dear बच्चा पार्टी, वर्क डन की हम बात करें तो देखो बड़ा सिंपल सा, बहुत ही प्यारा सा, लजीज सा कॉन्सेप्ट है। और कॉन्सेप्ट क्या है जरा उस चीज़ को समझते हैं। किसी भी बॉडी पर हम फोर्स लगाते हैं बच्चा लोग, तो फोर्स लगाने से डिस्प्लेसमेंट होता है। आप इस ब्लॉक को देखिए, यहाँ पर मैं ड्रॉ करता हूँ, इस ब्लॉक को देखिए, इसका मास है m, इसके ऊपर आपने फोर्स लगाया, एंगल थीटा है, तो इसके दो कंपोनेंट होंगे, करेक्ट है। तो इसका एक कंपोनेंट थीटा की तरफ एफ कॉस थीटा और दूसरा कंपोनेंट होगा बच्चा लोग एफ साइन थीटा, राइट है। अब बताइए कि ये जो ब्लॉक है बच्चा लोग वो एफ कॉस थीटा के इंपैक्ट में मूव करेगा या एफ साइन थीटा के इंपैक्ट में मूव करेगा? तन्नू गुलाटी डोंट स्पाम यार, काहे कर रहे हो बच्चा? सारी अगर आप डेली फॉलो करते हो तो सारी चीज़ें टेलीग्राम में अवेलेबल हो जाती हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन को चेक कर लो, ठीक है। बताओ बच्चा लोग, F cos theta, F cos theta correct है। Shrivas Shrivas, Divya, Anjali, Muskan, Nidhi correct. F sine theta का यहाँ पर कोई भी रोल नहीं है, क्योंकि अगर मैं किसी रस्सी से ऐसे खींचता हूँ, आप जानते भी हो, तो ब्लॉक ऐसे स्लाइड पर मूव होगा। तो बच्चा हमारा जो वर्क डन होता है ना, वो होता है फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ। तो हमारा फोर्स है बच्चा लोग एफ कॉस थीटा, डिस्प्लेसमेंट मान लो यहाँ से यहाँ तक का डी हो गया, यानी आया एफ डी कॉस थीटा। और हम सब ये वेक्टर में जानते हैं कि कॉस थीटा आ गया मतलब कि डॉट आ जाएगा, यानी डब्ल्यू बराबर सिर्फ फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट कहना गलत होता है, W is equal to F dot D होता है। अब बताइए स्केलर प्रोडक्ट है या वेक्टर प्रोडक्ट, जल्दी से। हाँ जी, वेरी गुड बच्चा लोग, जिन बच्चों ने जवाब दिया, दिस इज स्केलर प्रोडक्ट और this is vector product, correct. ये स्केलर प्रोडक्ट है, तो अगर ये स्केलर प्रोडक्ट है तो ये कैसी क्वांटिटी हुई, कैसी क्वांटिटी हुई बच्चा लोग? Yes, this is scalar quantity, क्योंकि दो वेक्टर का अगर हम स्केलर प्रोडक्ट लेते हैं तो दोनों का जो रिजल्ट होता है वो भी हमारा स्केलर क्वांटिटी होता है। जल्दी से बता दो इसका यूनिट क्या होगा, छोटे छोटे पॉइंट जो कि हमारे NEET में बड़े काम के हैं, छोटे छोटे पॉइंट। हाँ जी, इसका यूनिट क्या होगा बच्चा लोग, क्विकली बता दो। स्केलर क्वांटिटी है भैया, समझ में आ गया। अब क्या है? हाँ जूल, अच्छा चलो जूल, और कुछ और भी हो सकता है इसका यूनिट। बहुत सारे प्रॉब्लम्स भी डिस्कस करेंगे, आपको मजा आ जाएगा बच्चों, शॉर्टकट भी दूंगा आपको। Newton into metre, correct, force and this, तो न्यूटन इंटू मीटर। अब जल्दी से इसका डायमेंशन फॉर्मूला बता दो, क्योंकि NEET में आप सब जानते हो कि हर बार बच्चा दो से तीन सवाल डायरेक्टली डायमेंशन फॉर्मूला पे पूछता है, वो भी चार मार्क्स का एक होता है। तो quickly write down the dimension formula, it's very easy to remember as well. Multiple time अगर आप किए हो तो M one L two T minus two. बोलिए श्री अम्बे माता की जय हो। वेरी गुड माय डियर बच्चा party, CVs, Dhruvi, Sakshi, I can see lots of students are giving me the correct answer, superb. तो सिंपल सी बात है, वर्क डन डब्ल्यू बराबर F dot T, F D cos theta, scalar product है, स्केलर क्वांटिटी है, इसका कोई डायरेक्शन नहीं होगा, डायमेंशन फॉर्मूला ये है, इसका यूनिट जूल है या फिर न्यूटन मीटर है। इन सब के अलावा बच्चा कुछ और बातें हैं जो मैं आपसे पूछता हूं इसी स्लाइड पर, एंड देखते हैं कितने बच्चे इसका आंसर देते हो। इसमें ना तीन अलग अलग केसेस हैं बच्चा लोग। केस नंबर वन, अगर एफ और डिस्प्लेसमेंट दोनों पैरेलल हैं, मतलब जहां पर फोर्स है वहीं पर डिस्प्लेसमेंट है। फॉर एग्जांपल अगर पानी की बॉटल है, मैंने इस पे फोर्स लगाया, डिस्प्लेसमेंट भी इसी डायरेक्शन में है, बताइए वर्क डन मिलेगा कि नहीं मिलेगा? वर्क डन मिलेगा कि नहीं मिलेगा? वर्क डन मिलेगा कि नहीं मिलेगा? मिलेगा। गलत हो गए आप लोग, कमाल करते हो बच्चा लोग। जब फोर्स और डिस्प्लेसमेंट दोनों सेम डायरेक्शन में है तो थीटा मस्ट बी जीरो मिलेगा। नो क्यों लिख रहे हो? अरे नो क्यों ये ये जो बच्चे नो लिख रहे हैं ना, वो या तो खाना खा रहे हैं या तो उनका दिमाग कहीं और है या तो मोबाइल पर है, मतलब कुछ और चला करके बैठे हो और साथ साथ में सुन रहे हो मेरे को, कुछ और चला के बैठे हो मतलब कुछ और चेकआउट कर रहे हो। भाई साहब कृपया करके लेक्चर पर ध्यान दो, हाँ अपनी वाली पर ध्यान देना बंद करो। आप बोलोगे सर आप भी तो यही किए हो, हम तीस साल की एज में किए हैं बच्चा लोग, ठीक है। <laughs> काबिल होने के बाद के पहले तुमको काबिल बनाने तो प्रीति तुमको नहीं मिलेगी। कबीर सिंह बनना है कि नहीं डॉक्टर्स? हाँ करेक्ट, मिलेगा यार। थीटा जीरो हुआ तो W बराबर में F D cos zero, cos zero की वैल्यू कितनी? वन, यानी बच्चा हमें हमारा वर्क मिलेगा और वो वर्क भी कैसा होगा? पॉजिटिव। हमारे बिहार की भाषा में कहें तो वर्क डन कैसा होगा? पॉजिटिव। चमको कैसा मिलेगा? पॉजिटिव मिलेगा। बढ़िया, शानदार। चलो दूसरा केस लेते हैं। हाँ तो वर्क हमारा पॉजिटिव हो सकता है, पॉजिटिव मिलेगा। दूसरा बच्चा केस नंबर टू की हम बात करते हैं। अगर हमारा फोर्स और डिस्प्लेसमेंट परपेंडिकुलर हुआ, आप बताओ मिलेगा कि नहीं मिलेगा? ज्योत्सना सिंह वेल डन बच्चा, वेल सेड माय डियर बच्चा, बहुत अच्छे। सर कबीर सिंह नहीं बनना, हमको अच्छा डॉक्टर बनना है, बहुत बढ़िया, क्योंकि कबीर सिंह बन गए तो बड़ा वाम वाम करके यही सब करोगे है ना, smoking and all, but that is the bad thing. वो तो चलो मैंने फनी वे में बोला नहीं बच्चा लोग। हाँ इस बार नहीं मिलेगा नहीं, क्योंकि थीटा 90 हो जाएगा नहीं बच्चा लोग, और W बराबर जो फॉर्मूला होता है ना वो एफ डी कॉस 90 होता है। अभी कॉस 90 जीरो तो हमारा वर्क डन भी जीरो, यानी वर्क हमारा जीरो भी हो सकता है, पॉजिटिव भी हो सकता है। सवाल ये आता है कि क्या हमारा वर्क डन नेगेटिव होता है? आपका जवाब क्या है? Can our work done be negative my dear बच्चे? क्या हमारा वर्क डन नेगेटिव हो सकता है? बहुत सारे बच्चे कह रहे हो नो, बट आंसर गलत है। अगर फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के बीच में एंगल 180 हो, हाँ, तो W बराबर में F D cos 180, cos 180 की वैल्यू कितनी? माइनस, तो W बराबर कितना हो गया? माइनस में एफ डी। चलो फटाफट इनके एग्जाम्पल देख लो, एक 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 एग्जाम्पल देख लो, कब प्लस हुआ, कब माइनस हुआ, कब जीरो हुआ। तो ये चीज दिमाग में बिठा के रखो, वर्क पॉजिटिव भी होता है, नेगेटिव भी होता है और जीरो भी होता है। मान लीजिए मैंने फोर्स लगाया इस दीवार पे या मेरे डिजिटल बोर्ड पे, डिजिटल बोर्ड खिसका ही नहीं, वर्क डन कितना हुआ? मैंने तो फोर्स लगाया ना, बट वर्क डन कितना हुआ?
हमने तो फोर्स लगाया, हमने दीवार पर फोर्स लगाया, बट दीवार हमसे खिसका ही नहीं भाई साहब, हमारे तो प्राण निकल गए बट दीवार खिसका ही नहीं। हाँ करेक्ट, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट जीरो है। अच्छा दूसरा, अगर कोई ऐसा सवाल आ जाए जिसमें फ्रिक्शन की बात करें, बॉडी ऐसे चल रही है, गाड़ी ऐसे चल रही है, लेकिन बोला जाए बच्चा पार्टी की work done by the friction force, तो आपको नहीं लगता कि फ्रिक्शन अपोजिट है, डिस्प्लेसमेंट इधर है, तब थीटा 180 होगा और वर्क आपका नेगेटिव होगा? Correct correct correct, yes. So just write down my dear बच्चा लोग, वर्क पॉजिटिव भी होता है, नेगेटिव भी होता है, जीरो भी होता है। नेगेटिव कब होता है बच्चा लोग? फ्रिक्शन वाले फोर्स के अंदर। पॉजिटिव कब होता है बच्चा लोग? ग्रेविटी वाला ले लो कोई भी एग्जांपल, ये इसको मैंने फेंका, फोर्स भी mg नीचे लग रहा है, डिस्प्लेसमेंट भी नीचे है, इसीलिए यहाँ पर वर्क डन पॉजिटिव होगा। बोलिए क्लियर है ये पॉइंट वर्क डन से रिलेटेड? तो we will go for the numerical and the problems. Now we will deal with the problems. अगर क्लियर है बच्चा पार्टी तो बोलिए यस सर।
Yes sir.
बोलो क्लियर बच्चा लोग?
Yes sir.
बोलो चमको बच्चा पार्टी।
Yes sir.
जिन लोगों ने अभी तक अपना प्यार नहीं शेयर किया, बहुत गलत कर रहे हो बच्चा लोग। हिट द लाइक बटन. अब तक थाउजेंड हो जाना चाहिए था बच्चा लोग तुम्हारे लाइक्स की संख्या, प्यार की संख्या। चलो बढ़िया बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो W बराबर पॉजिटिव भी है, W बराबर जीरो भी है एंड W बराबर माइनस एफ डी भी है। ट्रस्ट मी माय बच्चा, नीट की एक दिन एग्जाम के पहले ना कोई आए या ना आए, लेकिन बाबा एसएसपी पूरी फिजिक्स रिवाइज कराएगा आपको। बस बने रहो हमारे साथ, पूरा करा दूंगा। और ये स्लाइड अपने पास रखना क्योंकि ये बहुत काम की चीज़ है और ये आपको मिल जाएगी बच्चा फ्री, कोई पैसे नहीं देने आपको इसके लिए। टेलीग्राम नीचे दिया है, वहाँ पे जुड़ जाओ, आपको मैं दे दूंगा, ठीक है? क्योंकि ये एक दिन पहले आपको बहुत काम आएगा, बहुत शॉर्ट तरीके से लिखा हुआ है, समझा भी दिया गया और हमने सीख भी लिया। अब चलिए क्वेश्चन देखिए, आपके सामने स्क्रीन पर है। पहला सवाल बच्चा, आ जाओ मिलके करते हैं। आप लोग करोगे क्या? अगर तुमने कॉन्सेप्ट सीखा है तो you people can do this. So Sadhu Charan कह रहे हैं sir you are looking good. हाय मैं शर्मा जावा, पढ़ लो यार, मेहनत भी करता हूँ, पढ़ाता भी हूँ। क्या बोलते हो शुक्ला जी?
Yes sir ji.
ठीक है, पढ़ भी लीजिए, पढ़ भी लीजिए, अब सिंगल नहीं रहे हम, पढ़ लीजिए, ठीक है। सवाल करिए। When force 3 to 1 Newton acts on a body, displacement of the body in the direction of x-axis is 5 meter. तो वर्क डन, तो बच्चा W बराबर है वेक्टर F डॉट D।
अब सोचो वेक्टर एफ कितना, तो थ्री टू वन न्यूटन ले रखा है, three two one dot vector D X axis पे, वो भी फाइव आई कैप। तो डॉट है ना, तो डॉट में तो करेक्ट, वेरी गुड बच्चा, डॉट में आई कैप है तो आई कैप सिर्फ आई कैप के साथ ही मल्टीप्लाई होगा, यानी आपका आंसर आएगा पंद्रह जूल। खत्म। नीट का सवाल था ये, वेरी इंपॉर्टेंट फॉर नीट। कितना टफ है, कितना टफ है, टफ है क्या? नहीं। आसान है क्या? यस। क्यों? क्योंकि तुमने कॉन्सेप्ट सीखा है। अगर मान लो वो ऐसा पूछता, फोर्स आपका थ्री टू वन है और डिस्प्लेसमेंट बच्चा फाइव जे कैप है, बताओ वर्क डन कितना, बता दो जल्दी से यार, इसमें क्या रखा है, फटाक से चैट सेक्शन भर दो एकदम आग की तरह। बिल्कुल ऐसे सवाल पूछता है NEET, typical problem, NEET problem, नीटानियन प्रॉब्लम। खत्म। जे कैप को हम जे कैप के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आंसर दस जूल हो जाएगा। एक और सवाल पैटर्न सीख लो इसी पर से, मुझे याद आ रहा है नीट नहीं पूछा है कि बच्चा लोग जो हमारा एफ है ना वो टू आई कैप है और जो डिस्प्लेसमेंट है बच्चा लोग वो फोर जे कैप है, तो बताइए थीटा कितना, बता दो बच्चा जल्दी से। Typical NEET problem. D Rosario, thank you so much my बच्चा, thank you so much. Typical NEET problem, come on everybody. Some people are writing 90, some people are writing 0. What should I take my dear बच्चा बाड़ी? हमारी आवाज़ काश अच्छी होती, अस्सी नहीं अच्छी होती तो हम गा करके बताते। कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन है, सॉल्यूशन का पता ही नहीं बच्चा लोग। तो यार दिख, दिख रहा है ऐसे ही, जो आपका कॉस थीटा होगा वो होगा एफ डॉट डी अपॉन में एफ डी, यही होता है ना, क्योंकि डब्ल्यू बराबर एफ डी कॉस थीटा और डब्ल्यू क्या है एफ डॉट डी। तो जब डॉट करोगे तो आई और जे क्या हो जाता है जीरो। तो अगर कॉस थीटा जीरो है तो थीटा बच्चा पार्टी कितना हुआ 90 डिग्री। बोलो पिक्चर क्लियर है? हाँ, जीरो नहीं हो सकता। कविता सामंत्री थैंक यू बच्चा। यस माय डियर बच्चा party, because cos theta is going to be zero, F dot D zero, I dot J is zero, तो cos theta zero means theta is equal to 90 degree, है ना। चलिए एक और कर दीजिए तो मुझे सेटिस्फेक्शन मिल जाए बच्चा। एक और कर लेते हैं, ठीक है, एक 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 और कर लेते हैं, एक और कर लेते हैं। One more, one more, one more. There is a दीवार and one person is there, fix है, ये 20 न्यूटन का फोर्स लगा रहा है, <laughs> वर्क डन कितना, ये तो भर देना, चैट सेक्शन एकदम भर जाना चाहिए था, ये भी नीट में पूछा है। एक बच्चा पूछ रहा है गुर्जर एक बार और बार बता दो। भाई बहुत सिंपल था यार ये क्वेश्चन, एफ और डी, आई और जे है ना, तो एफ डॉट डी करोगे तो I dot J zero होता है, तो कॉस थीटा जीरो तो थीटा 90, करेक्ट। वर्क डन कहाँ से मिलेगा सर? वर्क डन यहाँ पर मैं कौन सी भाषा में कहता हूँ जब भी जीरो आता है तो हम जीरो को हमारे भाषा में क्या कहते हैं बच्चा लोग?
क्वेश्चन के पहले आंसर बहुत बढ़िया। क्या कहते हैं बच्चा लोग, अगर तुम सब मेरे मस्त बचले बच्चा, निकिता सिंह थैंक यू बच्चा, तो बता दो भजिया। यस, तो जब भी जीरो आया आंसर बोलो भजिया आया। वैसे ही गुजराती डिश है भजिया, बट बहुत सारे बच्चों को पता भी होगा। क्लियर। चलो आगे बढ़ जाते हैं। अगला सवाल, नटवर लाल वाला सवाल, बढ़िया सवाल, इसमें दो चीज़ें क्लैरिफाई कर दूंगा मैं। चलिए बच्चा देखिए, नटवर लाल वाला सवाल देखिए, very very important for the NEET सवाल देखिए। सवाल है, नटवर लाल की bicycle gets dragged on a road through a distance of 10 metre. तो ये हमारे नटवर लाल की साइकिल हो गई, 10 मीटर उन्होंने ड्रैग किया, घसीटा, ठीक है, बिफोर इट स्टॉप्स। वर्ड पकड़िए, रुकने से पहले। तो क्या इन्होंने ब्रेक लगाया बच्चा, तभी ये वर्ड आ रहा है? इन्होंने ब्रेक लगाया तभी ये वर्ड आया, तभी तो ड्रैग हुआ, तभी तो वो रुकने वाले हैं। Okay, during this a frictional force of 200 newton acts on the bicycle in the direction opposite to its motion. तो जाहिर सी बात है यहाँ पर फोर्स लग गया 200 न्यूटन का। अच्छा, तो बताइए work done by the friction force कितना? बोलो बच्चा, तुम बताओगे वर्क डन कितना, क्विकली बता दो इसका आंसर। नट्टू काका लाइक्स ड्रिफ्टिंग। नट्टू काका तो हमारे तारक मेहता के उल्टा चश्मा में है, कितने लोग देखते हो? मैं पहले खाना खाते खाते अभी देखता हूँ दोपहर में कभी कभी, मजा आता है, और वो भी पुराने एपिसोड, नए वाले नहीं, जिसमें हमारी दया बहन रहती ना, हे माँ माता जी, टप्पू के पापा टपूड़ा। करेक्ट माय डियर बच्चा पार्टी, माइनस में आएगा, क्यों? क्योंकि फोर्स का डायरेक्शन इधर है, डिस्प्लेसमेंट यहां पर है बच्चा, तो 200 फिर गुणे 10 एंड देन कॉस 180। अच्छा पता चला सभी को हमने कॉस 180 क्यों लिया? हे माँ माता जी, हाँ जी साक्षी बिल्कुल। इधर क्यों लिया? फ्रिक्शन इधर है, मोशन इधर है, एंगल कितना है? 180 है। कॉस 180 की वैल्यू माइनस, इसलिए माइनस 2000 जूल। चलो बच्चा दूसरे वाले का आंसर बताइए, the work done by the bicycle on the road क्या होगा? दूसरे का आंसर, इस बाईसाइकिल ने, जो हमारे नट्टू काका बैठे हैं, तो बाईसाइकिल ने रोड पे कितना लगाया वर्क डन? मानवी गर्ग, विक्ष्णिका, ध्रुव, हर्ष, मानवी बच्चा, कुलदीप बच्चा, सानिया बच्चा, दिरोजरियो बच्चा, करेक्ट। नहीं 2000 नहीं हो सकता। आप सबको याद होगा एक बहुत ही फेमस लॉ है, Newton's third law of motion. तुम मुझे खून दो तो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने कहा था। But Newton's third law of motion कहता है कि अगर इस साइकिल ने जमीन पर फोर्स लगाया तो जमीन भी साइकिल पर फोर्स लगाएगी। बच्चा साइकिल जमीन पे भले फोर्स लगाए, लेकिन जमीन का डिस्प्लेसमेंट होता है क्या? नहीं सर, जमीन तो एज इट इज वहीं रहती है, डिस्प्लेसमेंट कितना है? शून्य। करेक्ट। तो बाईसाइकिल ने जमीन पर जितना भी फोर्स लगाया डिस्प्लेसमेंट वुड बी जीरो। शुक्ला जी, हाय राम, अकेले हूं यार मैं रात को। ए सुकुल, बच्चा लोग कुछ हो जाए तुम लोग बचा लोगे मेरे को? हम्म। ठीक है, आप लोग बचा लोगे, वैसे मुझे चुड़ैलों से डर नहीं लगता, हम न्यूटन है। चलो बच्चा लोग, एक न्यूटन बराबर दस की घात पाँच डाइन, तो डिस्प्लेसमेंट जीरो है इसलिए वर्क डन भी जीरो होगा। देख बच्चा, हमने प्रॉब्लम कॉन्सेप्ट देखा, कॉन्सेप्ट के बाद हमने प्रॉब्लम देखा और प्रॉब्लम के साथ कॉन्सेप्ट और क्लियर हो गई। मजा आया सब लोगों को, क्लियर हो गया? ठीक है भजे मेरे को बचा लेना, नहीं मेरा भूत वूत मत लिखो यार, मैं नहीं डर रहा, टेंशन मत लो, कुछ नहीं होगा, <laughs> जीवित रहोगा मैं। क्लियर है? Thank you Kajal Gupta and all my बच्चा लोग। ओके चले बच्चा लोग, तो हम आगे बढ़ते हैं और भी चीज़ें करते हैं। वर्क डन हमारा क्लियरिटी के साथ एकदम मस्त तरीके से, शानदार तरीके से खत्म हुआ। अब देख बच्चा, एक बहुत फेमस क्वेश्चन है नीट के अंदर, Crash Course में जो कराया जाता है बच्चा लोग, जो कि लास्ट लास्ट में अब जो सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं वही कराया जाता है Crash Course में, जो आता ही आता है वो है work done by the variable force. मतलब कि किसी ऑब्जेक्ट पर अगर अलग अलग फोर्सेस लगें, ग्राफ मत देखिए, ग्राफ की चिंता मत करिए, जैसे किसी एक ऑब्जेक्ट पर अलग अलग अमाउंट के फोर्सेस लग रहे हैं, मतलब कुछ अलग अलग, जैसे मान लो कि मैं आपको बोलूं कि F बराबर में है टू एक्स का स्क्वायर प्लस में फोर एक्स प्लस में टू, आप बताओ ये फोर्स कांस्टेंट फोर्स है या ये फोर्स वेरिएबल फोर्स है? Thank you Pradeep, thank you my बच्चा लोग। आप लोग का जोश इतना ही होगा, चैट सेक्शन देख के भूतनी या भूत भाग जाएगी, क्या बोलते बच्चा लोग? हाँ, तो हमने कहा F बराबर two x square plus four x plus two, ये कांस्टेंट फोर्स है या ये वेरिएबल फोर्स है? करेक्ट, ये वेरिएबल फोर्स है। सर कैसे पता चलता है ये वेरिएबल फोर्स है? क्योंकि यहाँ पर x है ना, x तो कुछ भी हो सकता है, one two three four five six seven eight, यानी जब भी आपको नीट के प्रॉब्लम में ऐसे वैल्यूज दिखाई दे फोर्स के, ऐसे ना दिखे F बराबर दस न्यूटन, बच्चा ये कांस्टेंट वैल्यू है, दस न्यूटन, बढ़ भी नहीं सकता घट भी नहीं सकता, दस न्यूटन दे रखा है, ग्यारह न्यूटन होगा तो अलग फोर्स होगा, लेकिन ये बदला जा सकता है, x बदलेगा तो पूरा फोर्स बदलेगा। तो जब ऐसे फोर्सेस दिखाई देना तब आपको वर्क डन का ये फॉर्मूला लगाना है कि W is equal to integration F D X. Clear हुआ? वाई डायरेक्शन में होगा तो क्या करोगे, integration F D Y, limit ले लो वाई वन से वाई टू, अभी हम एक प्रॉब्लम भी करेंगे, ठीक है। अगर जेड डायरेक्शन में है तो हम क्या करेंगे, एफ डी जेड, लिमिट ले लो जेड वन से जेड टू, सिंपल, एकदम simple. But most important thing you should understand and you should keep this thing in your mind till the last breath of your life बच्चा लोग, कि कांस्टेंट फोर्स है तो एफ डॉट डी, लेकिन अगर कांस्टेंट फोर्स की जगह पर वेरिएबल फोर्स है ना बच्चा, तो हम ये इक्वेशन लगाएंगे, ठीक है। मजा आया? ये ग्राफ आपको ये बता रहा है कि अगर आपके पास में एफ और एक्स का ग्राफ है तो फोर्स इंटू एक्स को मल्टीप्लाई करोगे तो जो आप वर्क डन निकालोगे वो हमें एरिया जो निकालोगे वो वर्क डन देगा, वो सवाल के माध्यम से करेंगे।
ठीक है, गजब। एक सवाल कर लेते हैं इसी स्लाइड पर ताकि आप आगे बढ़ो तो आगे वाला सवाल खुद से करो। चलिए, एकदम टिपिकल नीट प्रॉब्लम बच्चा, जैसे जैसे नीट में क्वेश्चन आते हैं हम वही क्वेश्चंस आपको कराएंगे। बिल्कुल नीट में पूछने के फुल चांसेस है, वही क्वेश्चन आपको Crash Course बाबा एसएसपी के अलावा इस प्लेटफॉर्म पर बाकी सारे टीचर्स कराएंगे। केमिस्ट्री, बायोलॉजी सब पढ़ना, कोई टेंशन मत लेना। तो चलिए F बराबर हम कर देते हैं टू एक्स प्लस फोर और x बराबर वन मीटर से लेकर के x बराबर टू मीटर तक वर्क डन निकालो। कर सकते हो या मैं करके दूं? ट्राई करो, ये वाले सारे बच्चे ट्राई करेंगे, ट्राई योरसेल्फ, करो। नैन्सी पटेल, राज तो हमारा ही होगा ना, मैम का थोड़ी ना होगा। जाके बोल मत देना सलोनी मैम के क्लास में, <laughs> नहीं तो आधे आधे घंटे लेक्चर्स लेती है हमारी। सेवन जूल, एट जूल, हाँ भैया बाकी है शादी, पता नहीं आधे से ज़्यादा लोग तो यही कंफ्यूज है सर बिया, क्योंकि रिसेप्शन इतना ग्रा-, मतलब एंगेजमेंट सेरेमनी इतनी बड़ी थी, बहुत सारे लोग कंफ्यूज हैं, मतलब हमारी वेदांतों का परिवार भी कंफ्यूज है कि सर की शादी हो गई, एंगेजमेंट हुआ है, बाकी है अभी, <laughs> ठीक है, शादी बाकी है, वो अभी एक साल है, बीस जनवरी को करेंगे। ए शुक्ले बे छोड़ के कहाँ गया था भाई, मैं डर रहा था यार।
Yes sir. नहीं सर ये
अच्छा तो ठीक है, चलो चुड़ैल चली जाएगी बच्चा, अब शुक्ला आ गया है। तो आप सब लोग आंसर दे रहे हो सेवन जूल एंड एट जूल, राइट हो? देख लेते हैं। तो F बराबर टू एक्स प्लस फोर है, और देखो यहाँ से है तो वर्क डन बच्चा, इंटीग्रेशन करने तो आता है ना, पावर जो भी उसमें एक जोड़ा जाता है, तो ये हो जाएगा टू एक्स का स्क्वायर बाई टू, लिमिट लिया एक से दो प्लस फोर, फिर ये हुआ एक्स, लिमिट लिया एक से दो, खत्म। दो ने दो को मारा, एक्स का स्क्वायर मतलब चार में से एक गया तो तीन, समझ पाए बच्चा, एक्स के जगह हमने दो रखा, दो का स्क्वायर चार, फिर माइनस एक का स्क्वायर एक, तो चार में से एक गया तो तीन, एक्स की जगह पर दो माइनस एक एक, यानी कि चार प्लस तीन सात जूल। बोलो चमका तो गिव मी अ बिग वाला बड़ा वाला हाई फाई। कितने बच्चों का आंसर आया ये?
Yes sir.
पक्का गुर्जर, एक दिन हम इंटीग्रेशन एंड डिफरेंशिएशन बेसिक ले लेंगे, आप लोगों के लिए चिंता मत करिए। करेक्ट हो? वेल डन। एक और कर दो ताकि मेरे को सेटिस्फेक्शन मिल जाए। करोगे एक और बच्चा लोग? one मोर, बिकॉज ये बहुत बार पूछा है, ये प्रॉब्लम बहुत बार पूछा है बच्चा, और नीट में ये सवाल आते ही रहते हैं।
Yes sir.
हम वही सवाल ले रहे हैं जो नीट में अक्सर आते हैं और आएंगे, इस बार भी आएंगे। लिख करके ले लो आप, पेपर के बाद बाबा एसएसपी को याद करोगे, बाद में फ्री में हमारा इलाज कर देना जब डॉक्टर बन जाना। क्या बोलते हो शुक्ला जी?
Yes sir जी।
ठीक है, चलो ले लो, एक और क्वेश्चन कर लो। थ्री एक्स का स्क्वायर प्लस में टू एक्स प्लस में वन, एक्स बराबर जीरो मीटर से एक्स बराबर वन मीटर तक वर्क डन निकालो। क्विक बच्चा पार्टी, क्विक क्विक क्विक।
Muskan Gupta is asking sir please एक बार बता दो। तो बच्चा 2x का integration 2x square by two plus four का 4x, लिमिट है 1 से 2, x की जगह पर 2 रखा तो 2 का स्क्वायर 4 में से 1 गया तो 3, x की जगह 2 में से 1 गया तो 1, 1 गुणे 4 4। चौधरी इमरान, रोज रात को 9 बजे यहां पर क्लास लगती है।
Yes sir.
इंटीग्रेशन में कितने लोग को प्रॉब्लम भाई नहीं आ रहा है, बहुत सारे बच्चे पूछ रहे हो, बट रेगुलर बच्चा पार्टी को तो बहुत सिंपल लगेगा ही, बट तुम में से बहुत सारे बच्चों को इंटीग्रेशन में प्रॉब्लम हो रही है तो आई हेल्प, डोंट वरी। बहुत अच्छे बच्चा, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, शानदार, ठीक है, ग्रेट। तो three x square plus two x plus one, zero metre and one metre, right. चलो देखो, तो इसका इंटीग्रेशन करना है बच्चा, बहुत सिंपल है। इंटीग्रेशन का रूल ये होता है ना, पावर में जो भी उसमें एक जोड़ दो और वही पावर नीचे उतार दो। तो 3 तो ऑलरेडी कांस्टेंट है, x की पावर 2 थी उसमें एक जोड़ा यानी x की 3 अपॉन में 3, फिर डब्बा बना दो, लिमिट कहां से कहां तक है, लोअर लिमिट 0 से 1। ये देखो 2, x की पावर कितनी है 1, तो हमने x2 किया अपॉन में 2 किया, लिमिट लिया 0 से लेके 1 प्लस आपका 1 है बच्चा तो 1 का x हो जाएगा, कांस्टेंट रहता है तो x हो जाता है, तो 0 से लेकर के 1, बस ये कटा ये कटा, x का क्यूब यानी 1 माइनस 0 1 प्लस 1, आंसर आया 3 जूल। बोलो चमकीला माई बच्चा party, 100% Feel के साथ, ग्रेट।
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
चलो वंडरफुल वंडरफुल, बहुत बढ़िया। तो अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और एक सवाल देखते हैं इसका स्लाइड का। चलो ये वाला भी कर दो। ये देखिए बच्चा, इंटीग्रेशन का रूल आपको दे रखा है, x n power d x हो ना तो x n plus one upon n plus one होता है। कम ऑन क्विकली दे दीजिए इसका आंसर बच्चा लोग। और जिन लोगों ने अभी तक अपना प्यार सेशन को नहीं दिया है फटाफट से प्यार दे दो यार। लाइक की संख्या बच्चा लोग 1000 होनी चाहिए। लाइक्स हमारे लिए लाइक्स का बटन नहीं है, प्यार का बटन है, तो दबा दो फटाफट। फोर्स दे रखा है, कैलकुलेट वर्क डन 0 से 10 metre. Quickly quickly quickly, come on my all बच्चा लोग। 0 मीटर से 10 मीटर तक है x axis under the effect of a force F x is equal to this three x square minus two x plus seven. तो बताइए कि वर्क डन कितना होगा। आज सजे आवे आज माहे आवे 1600, कुछ बच्चे 907 कह रहे हैं, कुछ बच्चे 970 कह रहे हैं। 970 970 970 970।
170 बोलो, राशि अग्रवाल, श्रीवास श्रीवास, अनिल रोयल, गौरव बच्चा, गुर्जर बच्चा, शदीप, कविता, काजल गुप्ता, पुष्पेंद्र, अनिल कुमार, दी रोजेरियो, भूमिका, शगुप्ता, कार्तिक, ध्रुवी, मानसी हैं 970, गौरव यादव। चलो आ जाओ, देखो बहुत सारे बच्चे 970 कह रहे हो और बहुत सारे बच्चे 1070 कह रहे हो। मैं आपको क्या बोल रहा हूँ, नीट में आपको एक सवाल करने का कितना टाइम मिलेगा जरा बताओ तो चैट सेक्शन के अंदर। आपको 45 क्वेश्चन अटेंड करना है, राइट, और एक सवाल के लिए आपको कितना समय लगेगा वो जरा मुझे बताओ। 970 बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं सर फाइनल करो, एक मिनट से ज़्यादा नहीं, ठीक है। इसीलिए जब आपके सामने क्वेश्चन हो और आपको उसकी इतनी प्रैक्टिस कर लेनी है बच्चा कि सवाल दिखते ही ना डायरेक्ट, अब आप ये लिखोगे आपका ये टाइम चला जाएगा यार, ये लिखने का टाइम नहीं है, तब आप बहुत पीछे हो जाओगे। ये टाइम नहीं है, आपको पता है एफ डी एक्स दिमाग में किया, इसका इंटीग्रेशन डायरेक्ट करो। सर ने क्या सिखाया, पावर में एक जोड़ दो तो थ्री एक्स का थ्री अपॉन में थ्री, जो पावर बनता है वही नीचे लेके आओ, फिर लिमिट क्या है 0 से लेके 10, फिर प्लस टू, सॉरी माइनस है बच्चा लोग, तो यहां पर माइनस टू, एक्स की पावर कितनी है 1, में एक जोड़ दो, पावर में जोड़ा, फिर वही पावर नीचे उतारा, देखो 0 से लेकर के 10, फिर प्लस ये बन गया 7 और फिर ये x 0 से लेकर के 10, क्या है इसमें कुछ भी नहीं है, करेक्ट है। जो बच्चे ध्यान से सुने उन्हें आ जाएगा, सर ने जो बताया पावर में एक जोड़ो, पावर नीचे उतार दो, 3 3 कटा, 2 2 कटा, यहाँ कुछ नहीं कटा। तो 10 का क्यूब करोगे तो 1000, माइनस 0 का क्यूब करोगे कोई फर्क नहीं पड़ा, 10 का स्क्वायर 100 और यहाँ पर 10 सत्ते 70 हो गया बच्चा लोग, यानी 100 में से 70 जाएगा बच्चा लोग तो 1000 में से नौ सौ हज़ार नौ सौ सत्तर, nine seventy joule is the final answer. चलो give me a high five, yes that's great, clear है बच्चा लोग, समझ में आया?
Yes sir.
क्या ये वाला क्वेश्चन मैं अपने बच्चों का पक्का समझूं?
Yes sir.
तुम्हारा कहां से पक्का हो गया भाई? आज सजिया वे। चलो ग्रेट माय डियर बच्चा पार्टी, ऑसम, लवली, जबरदस्त वाला रिस्पॉन्स, ठीक है। चलो तो अपने आगे बढ़ जाते हैं। ओके माय डियर बच्चा party, let us talk about kinetic energy. तो काइनेटिक एनर्जी का मतलब होता है मोशन रिलेटेड एनर्जी। हर बच्चे को पता है काइनेटिक एनर्जी के बराबर half M V square, mass velocity का square divided by 2, that is half M V का स्क्वायर। पर आपको पता है बच्चा लोग एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज, अरे यार ये कैसे हो गया, सॉरी सॉरी सॉरी, रुको बच्चा लोग, ये हमारा बुढ़वा नाराज हो गया यार। कैसे था यार शुक्ले?
पीसी।
पीसी पीसी, हाँ आया, यस, खुल जा सिम सिम। चलो बहुत बढ़िया। तो मैं बात कर रहा था बच्चा काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला हर कोई जानता है, that is K is equal to half M V square. Sir इसमें क्या है, motion related energy is the हाँ काइनेटिक एनर्जी। बट ये जो हाफ एम वी स्क्वायर हम काइनेटिक एनर्जी कह रहे हैं उसको मोमेंटम में भी चेंज किया जा सकता है। अगर आप एम से मल्टीप्लाई करो तो M square V square upon में टू एम होगा, और ये मास इंटू वेलोसिटी क्या बनेगा, mass into velocity is momentum, इसीलिए ये हो जाएगा बच्चा पी स्क्वायर अपॉन में टू एम। तो kinetic energy is equal to P square by two M एक फॉर्मूला है, और kinetic energy half M V square भी एक फॉर्मूला है। इस बच्चे का नाम है शुक्ला जी, हेयर स्टाइल बिल्कुल वैसा ही है, क्या बोलते हो शुक्ला जी?
Yes sir.
बाकी जो नाचा है शुक्ला जी बच्चा लोग, हमने हमारे एंगेजमेंट में एंकर रखा था, नाम था शुभांगी। अब शुक्ला जी को शायद दिल आ गया। शुक्ला जी ने कहा सर हमारा नाम भी शू है सर, शुभांगी का नाम भी शू है सर, तो क्या करें सर? मैं कहा आनंद लो, मजे करो और क्या बात है बच्चा। आरजे शुभांगी सर्च करिएगा आप लोग इंस्टाग्राम पे, आरजे शुभांगी थी, अच्छा आप लोगों को पता चल गया। तो शुक्ला जी को समझ चुकी थी कि बच्चा ये खतरनाक इंसान है। पता है उस दिन चैन वैन पहन के आया था। मैं बोला कौन सा है, तो बोलता है सर प्लास्टिक का, बट कसम से पता ही नहीं चल रहा था, गोल्ड प्लास्टिक का करके लाया था, अलग लेवल का दिख रहा था शुक्ला उस दिन। मैं कहा ठीक है यार मजे के लिए। बोलता है अरे सर आपका है तो मैं कुछ भी करूँगा। मैं कहा कर ले। सात आठ प्लेट तो बच्चा ये वो रसमलाई खा गया था। मतलब जो कैटरर्स थे ना पागल हो गए थे, सबको पता चल गया था शुक्ला जी नाम का एक दैत्य प्राणी आया जो आज पूरे पृथ्वी का अनाज समाप्त कर देगा। <laughs> ठीक है, तो ये खतरनाक तरीके के हैं। चलिए back to the point. So K बराबर आपका P square by two M, kinetic energy का भी यूनिट आपका जूल है जो आप लोगों को पता है। बट काइनेटिक एनर्जी से रिलेटेड एक बहुत ही खूबसूरत सी बात मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, वो ये है बच्चा, जिसे हम लोग कहते हैं वर्क एनर्जी थ्योरम। पता है क्या सभी लोगों को वर्क एनर्जी थ्योरम? देखो नीट रिवाइज करने के लिए कितने अच्छे से लिखा हुआ है, जब भी आप ये स्लाइड देखोगे आपको याद आ जाएगा, इसलिए स्लाइड डाउनलोड करना बिल्कुल भी ना भूलें। हाँ ध्यान से सुनिए। तो किसी भी बॉडी पर जब फोर्स लगता है ना, जैसे मान लीजिए ये बॉडी है, एम मास की वेलोसिटी, एम मास है, और ये बच्चा किसी यू वेलोसिटी से चल रहा था, शांति से चल रहा था, यू वेलोसिटी से चल रहा था, ठीक है, यू वेलोसिटी से चल रहा था। आपने इसके ऊपर फोर्स लगाया तो बॉडी का मास वही रहेगा बट वेलोसिटी भी वही रहेगी क्या? रॉन्ग।
आपने बॉडी पर फोर्स लगाया, वेलोसिटी u थी तो वेलोसिटी चेंज होगी कि नहीं? Because force is equal to what? Mass into acceleration, and acceleration is equal to what? That is change in velocity. तो इसकी वेलोसिटी बच्चा लोग v हो गई। क्लियर है ये बात? बिल्कुल सही है, कोई दो राय वाली बात नहीं है। मान लो इसने बच्चा d जितना डिस्प्लेसमेंट कवर किया, फील करो मजा आ जाएगा, d जितना डिस्प्लेसमेंट कवर करा, तो अगर मैं यहां पर इक्वेशन लगाऊं टू ए डी बराबर वी स्क्वायर माइनस में यू स्क्वायर और ए डी को सब्जेक्ट बनाऊं तो ये आया वी स्क्वायर माइनस में u square by two. Clear है क्या? ठीक है, ए डी बराबर वी स्क्वायर माइनस में u square by two. Now what about work? It is F dot D, और एफ बराबर क्या? एम ए डी। यहां पर एक्सीलरेशन और डिस्प्लेसमेंट दोनों सेम डायरेक्शन में है, तो कॉस का भी चक्कर खत्म हो गया क्योंकि कॉस जीरो वन है, तो डब्ल्यू बराबर एम ए डी आया। बच्चा ध्यान से देख, ये M as it is, A D के जगह पर हम क्या लिख सकते हैं? ए डी के जगह पर हम लिख सकते हैं V square minus U square by two. एकदम सिंपल एक्सप्लेनेशन जो कि कहीं नहीं मिलेगा आपको, किसी भी रेफरेंस बुक में भी नहीं मिलेगा, पांडे जी की किताब में भी नहीं, डीसी पांडे जी की किताब में भी नहीं, वर्मा साहब के भी किताब में नहीं, बहुत टफ है वहां पे। ओपन कर दीजिए ब्रैकेट, तो M V square by two minus M U square by two. जल्दी बता दो मेरे प्यारे बच्चा पार्टी, मेरे ऑल निटानियन, ये M V square by two क्या है और ये M U square by two क्या है? देखो सिंपल कहानी में समझाया मैंने, मैं तुम्हें डायरेक्ट समझा सकता था बट मैंने इसको थोड़ा फील करवाया आप लोगों को। सम बच्चा पार्टीज आर सेइंग रिपीट, मैं रिपीट कर देता हूँ। मास एम था, वेलोसिटी you थी, फोर्स लगाया, वेलोसिटी बदल गई, डिस्प्लेसमेंट डी है। टू ए डी बराबर V square minus U square, A D को सब्जेक्ट बनाया, ये आया। डब्ल्यू बराबर F dot D, F D cos theta, acceleration और डी सेम डायरेक्शन में है, इसलिए कॉस जीरो वन हो गया। फोर्स की जगह एम ए, ए डी की वैल्यू रखा, ओपन करा ब्रैकेट। करेक्ट करेक्ट करेक्ट। ये जो M V square by two है ये आपका फाइनल काइनेटिक एनर्जी है और ये आपका इनिशियल काइनेटिक एनर्जी है, तो ये आया आपका डेल्टा के। बोलो श्री अम्बे मात की।
जय।
What is this? This is said to be the work energy theorem. और अगर नीट को work power energy से कुछ टिपिकल करना होगा या कुछ टफ करना होगा ना, तो वो इस इक्वेशन के साथ करेगा। मतलब इस कॉन्सेप्ट का एक सवाल वो आपके सामने रखेगा जो थोड़ा बच्चों को टिपिकल लगेगा, बट घबराना मत, मैं आपको वो सवाल सिखाऊंगा क्या पूछ सकता है और उसको शॉर्टकट से भी बताऊंगा। मजा आया? This is known as work energy theorem. इसे कहते हैं बच्चा लोग वर्क एनर्जी थियरम। कौन सा थियरम? Work energy theorem. बोलो पिक्चर क्लियर है? This is known as work energy theorem. खत्म। अब सवाल करते हैं इस पर।
क्लियर है बच्चा? इसे कहते हैं work energy theorem. Simplest explanation, कोई टफ लैंग्वेज नहीं, एकदम आसान फील वाली बात, बहुत बढ़िया। W बराबर डेल्टा के, किसी भी बॉडी पे होने वाला वर्क डन उसमें होने वाले चेंज इन काइनेटिक एनर्जी के बराबर होता है, दैट्स इट। चलो अब हम समझते हैं कुछ और भी प्यारी बातें। आइए बच्चा, W बराबर डेल्टा के तो हम लोगों ने कर लिया। Let us talk about our revolutionary platform wave platform. आप में से बहुत सारे बच्चे अमेज्ड होंगे, सर ये वेव प्लेटफॉर्म क्या है? तो बच्चा ये हमारा वेदांतु का प्लस प्लेटफॉर्म है, जहां पर अमेजिंग फीचर्स हैं, जहां पर आप Crash Course ज्वाइन करते हो तो आपको इस प्लेटफॉर्म पर पढ़ाया जाएगा। आपको बता दो बच्चा, बहुत सारे बच्चे हर दिन ज्वाइन करते हैं और अपने Crash Course की तैयारी हमारे प्लेटफॉर्म के साथ करते हैं। सबसे खास बात होती है कि आप अपने डाउट लाइव क्लास में क्लास टीचर से कर लोगे, पढ़ाने वाले टीचर्स मास्टर टीचर होंगे, चैट सेक्शन ऑफ होता है, जीरो डिस्ट्रैक्शन। नोट्स क्लास का खत्म होते ही मिल जाएगा, हर सप्ताह टेस्ट होगा और 60 सेशन के अंदर ही आपकी फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड पूरी बायोलॉजी समाप्त कर दी जाएगी इस वेदांतु के वेव प्लेटफॉर्म पर। बहुत सारे अमेजिंग फीचर्स हैं। आप हमारे वेव प्लेटफॉर्म पर आकर Crash Course ज्वाइन करना चाहते हो बच्चा लोग तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन को चेक करना एंड सुनीट कोड लगाना। 5 जुलाई नोट डाउन कर लीजिए, क्योंकि 5 जुलाई से हमारी नई बैच स्टार्ट हो चुकी है। मात्र 3 दिन गए हैं, जो भी छूटा है आपको वापस कराया जाएगा, उसकी चिंता बिल्कुल मत करिए, ज्वाइन कर लीजिए। जरा सा भी लगता है बच्चा लोग कि हमको सर यूट्यूब के साथ साथ कुछ और एक्स्ट्रा अटेंशन चाहिए, बाकी यूट्यूब से आप कर ले रहे हो मेरे सेशन से, बहुत बढ़िया बच्चा, मैं अप्रिशिएट करता हूँ, बहुत बढ़िया, सेल्फ स्टडी मार के कर रहे हो, बहुत अच्छे यार, हाईली अप्रिशिएटेड। बट जरा सी भी तकलीफ है ना, पीछे मत हटना। टेक दिस कोर्स, सिंपल 6000 रुपये भरने हैं, बहुत ज़्यादा फीस नहीं है बच्चा, हार्डली 2000 रुपीज़ पर सब्जेक्ट आता है, बराबर। तो ज़रूर ज्वाइन करिएगा। चलिए सवाल करते हैं बच्चा लोग, very very important for the NEET. <coughs> सवाल देखिए जरा ध्यान से, थोड़ा हम अपने पैर के क्रैम्प को तब तक सही करते हैं, एक ही जगह खड़े रहते हैं तो भी प्रॉब्लम हो जाता है ससुरा, ये तो हमारी जान ले लेगा ये क्रैम्प हुआ। आज सजे आवे। चलिए सवाल करते हैं। अंकित कुमार सिंह, थैंक यू बच्चा। A body of mass 2 kg is at rest on a smooth horizontal surface. क्या बात है, मिलके करते हैं बच्चा लोग। तो एक बॉडी है, वो स्मूथ हॉरिजॉन्टल सरफेस है, रेस्ट मोड पर है बच्चा लोग, यानी उसकी इनिशियल वेलोसिटी जीरो है, confirm. When a horizontal force of 0.5 newton, इसके ऊपर एक हॉरिजॉन्टल फोर्स लगा 0.5 न्यूटन का, बराबर है, uh, acts on this body, it is displaced in the direction of force. Find the work done by the force in 8 second.
क्या पूछा है? Find the work done by the force in eight second, ये आपसे पूछा है और टाइमिंग आपका दे रखा है बच्चा लोग आठ सेकेंड। क्या बात है। Show that this work is equal to the change in kinetic energy. मैं इसे कट कर देता हूँ, थोड़ा अच्छा सवाल मैंने डीसी पांडे से उठा लिया ताकि नीट की क्लैरिटी आपको हो जाए। समझ लो बहुत ध्यान से, आप लोग को वर्क पूछा है, इनिशियल वेलोसिटी दे रखा है, फोर्स दे रखा है और मास भी आई थिंक है बच्चा। कितना है मास? मास दिया है क्या? हाँ ये रहा टू के जी। सोचो, ऐसे ही सोचो कि आपके पास में फोर्स है, आपके पास में मास है। Can't you find acceleration? Yes we can find acceleration because we have Newton second law, जो कि हमने कल ही पढ़ा। तो एक्सीलरेशन आया एफ अपॉन में एम। फोर्स कितना बच्चा लोग? फोर्स आपका 0.5 है। मास कितना है बच्चा लोग? दो है। पॉइंट पाँच बटा दो कर देंगे जरा प्लीज। अरे पॉइंट फाइव बाई टू करो यार, जीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव, चलो बढ़िया, zero point twenty five metre per second square. अब बोलोगे सर एक्सीलरेशन क्यों निकाल रहा हो? रुको जरा, आपकी जो फाइनल वेलोसिटी है वो u प्लस ए टी होगी, इनिशियल तो जीरो है, एक्सीलरेशन पॉइंट पच्चीस है और टाइमिंग कितना है आठ सेकेंड। तो आठ सेकेंड के बाद उसकी वेलोसिटी इतनी होगी। जरा इसको सॉल्व करो, पॉइंट पच्चीस इंटू आठ करो। बहुत अच्छे बच्चा लोग, पॉइंट ट्वेंटी फाइव इंटू एट करो ना जल्दी से बच्चा लोग। <laughs> रुको जरा सब्र करो, सही है, भाव की याद आ गई है ना। एंड क्या बात है यार, बातों बातों से बच्चा लोग आप लोगों ने थाउजेंड लाइक्स कर दिए। थैंक यू माय बच्चा लोग, बहुत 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 आभार आप सभी का, तहे दिल से शुक्रिया। Thank you so much. This thousand likes dedicated to my lovely Arvind भैया। थैंक यू अरविंद भैया, thank you so much for believing in me and thank you for everything. Thank you so much. इस बड़े से प्लेटफॉर्म को हैंडल करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी देके तहे दिल से आपका शुक्रिया। ये थाउजेंड लाइक्स अरविंद भैया को डेडिकेट करते हैं। अरे पच्चीस गुणे आठ करो बे, मैं कब से तुम्हारा वो कर रहा हूँ। पॉइंट ट्वेंटी फाइव इंटू एट करो भाई साहब। दो आ रहा है, क्या बोल रहे हो यार, पच्चीस बटे सौ ये शुक्ला। अच्छा हाँ दो, दो सॉरी दो मीटर पर सेकंड हो गया। पच्चीस बटे सौ यानी कि कट ही जाएगा ना, पच्चीस चौका सौ और चार दूनी आठ, दो मीटर पर सेकंड। अब सुन बच्चा, आपके पास इनिशियल वेलोसिटी है, आपके पास फाइनल वेलोसिटी है। जब आपके पास u है, जब आपके पास में v है, तो फिर काहे की टेंशन है, w बराबर डेल्टा के लगा दो, कितना बढ़िया प्रॉब्लम हो गया। यानी हाफ एम फाइनल माइनस में इनिशियल का स्क्वायर वन बाई टू, मास कितना बच्चा लोग दो, वेलोसिटी कितनी बच्चा लोग दो का स्क्वायर चार, कटा यानी कि चार joule is the correct answer. बोलिए श्री अम्बे मात की, बोलो क्या फील आया है?
जय। यस सर।
लगा भौतिक विज्ञान ही।
जीवन है।
इसे आप चाहते तो ऐसे भी कर सकते थे सर, हम ये वाला ना लगा करके W बराबर एफ डी लगाएं तो लगा दो, क्या फर्क पड़ता है। एफ डी बराबर U T plus half A T square, U zero है तो one by two A T का स्क्वायर। फोर्स कितना है बच्चा लोग, force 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 point five.
by two. Acceleration कितना है बच्चा लोग? पॉइंट टू फाइव। और टाइम कितना है बच्चा लोग? जो भी है, जो दे रखा है वो आठ सेकेंड, आठ का चौंसठ, सॉल्व कर लो, ये भी सेम आएगा। बोलो picture clear?
Yes sir.
Clear समझ में आया?
Yes sir.
बढ़िया शानदार प्रॉब्लम है ये बच्चा लोग। This is very important for the NEET. इसमें अंदर आपने कॉन्सेप्ट की क्लैरिटी कर ली, ठीक है, आगे बढ़ा जाए।
Yes sir.
चलिए great. So let us talk about potential energy.
हम्म।
कौन है पता ना?
नहीं सर, कोई नहीं।
गर्लफ्रेंड
नहीं, गर्लफ्रेंड नहीं है सर।
तो आरिफ तो
<laughs> नहीं। कोई नहीं है सर।
अबे यार साले तेरे को रात को कौन फोन करता है अबे दस बजे?
<laughs>
तेरा दोस्त है?
हाँ दोस्त है सर।
फेमस करता हूँ, उसका नाम बता।
हरीफ ही है।
आरिफ है। <laughs> शुक्ला जी के फेमस दोस्त आरिफ। बढ़िया बच्चा पार्टी, दैट्स ग्रेट। चलिए let us talk about potential energy. तो पोटेंशियल एनर्जी बच्चा लोग तुम लोगों को पता ही है, वो पोजीशन रिलेटेड एनर्जी या कॉन्फ़िगरेशन रिलेटेड एनर्जी। किसी भी बॉडी के अंदर कॉन्फ़िगरेशन की वजह से जो एनर्जी होती है उसे हम पोटेंशियल एनर्जी कहते हैं। जैसे कि धनुष बाण, अभी इसके अंदर आपने ऐसे खींचा, अभी मैं इसमें ज़्यादा पैपे नहीं करूँगा, खींचा छोड़ा तो ये कॉन्फ़िगरेशन की वजह से एनर्जी आई। स्प्रिंग आपने देखा है, स्प्रिंग को दबाते हो छोड़ते हो दबा करके चला जाता है, स्प्रिंग को खींचते हो तो कॉन्फ़िगरेशन से एनर्जी आ गई, दबा छोड़ा तो आ गया। वेल, पोटेंशियल एनर्जी, ये सारी चीज़ें हम जानते हैं। सबसे खास बात पोटेंशियल एनर्जी की बच्चा लोग जो मैं आपको समझाना चाहता हूँ वो ये, यहाँ देखिए ध्यान से। अगर मैं एक ब्लॉक को जिसका मास m है, ध्यान से सुनना और फिर जवाब देना, ठीक है, इस y1 हाइट से एक ब्लॉक जिसका मास m है को y1 हाइट से अगर मैं y2 हाइट पर लेके जाऊं, y2 हाइट पर, और ऐसे लेके जाऊं या ऐसे लेकर के जाऊं, क्या मेरा mgh जो जानते हो आप लोग, u बराबर mgh में ये जो h है y2 माइनस y1 चेंज होगा बच्चा? कैसे भी लेके जाऊं यार, मैं इस रिमोट को इस हाइट पर लेके जाऊं, mgh जितनी एनर्जी आ गई, मैं इसे ऐसे लेके जाऊं, ऐसे लेके जाऊं, ऐसे लेके जाऊं, पाथ पे डिपेंड ही नहीं करता। It never depends on path, H remains same. This is all about potential energy, height related energy, Q बराबर mgh, mass, gravitational acceleration and the height h। फिर बच्चा पोटेंशियल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी का जो सम होता है उसको हम लोग ई बोलते हैं। ई का मतलब एलिफेंट हो तो होता ही है सर, हाथी होता ही सर, एलिफेंट का मतलब तो सर हाथी हम सब जानते हैं, वो हाथी नहीं। यहाँ ई का मतलब है बच्चा लोग मैकेनिकल एनर्जी। रुको जरा, सब्र करो, डरो मत, रुको जरा, ठहरो जरा।
मैकेनिकल एनर्जी, ये जो लिख रहा हूं ना वो सब आगे की स्लाइड पे लिखा लिखा मिल जाएगा, वो सब आपको नोट्स डाउनलोड कर लेना, अभी समझो पहले, ठीक है। दैट इज मैकेनिकल एनर्जी। अब बताओ, क्या मैकेनिकल एनर्जी पूरी दुनिया की कांस्टेंट है? हमारे ब्रह्मांड में दो एनर्जी खास, mechanical energy, sorry potential energy and kinetic energy के सम को ही हम लोग मैकेनिकल एनर्जी बोलते हैं। क्या इस पूरे ब्रह्मांड की एनर्जी मैकेनिकल एनर्जी कांस्टेंट है? करेक्ट। अब सुनो जरा, रुको जरा और ठहरो जरा और सब्र करो जरा और इसका आंसर दो जरा। अगर बच्चा लोग पोटेंशियल एनर्जी बढ़ती है तो काइनेटिक एनर्जी भी बढ़ेगा?
Yes sir.
मारा फाड़ जावे वह। अगर पोटेंशियल एनर्जी बढ़ती है तो काइनेटिक एनर्जी भी बढ़ेगा? यस। मार खाओगे तुम लोग, उसका हर बात पे सुन के यस मत बोला करो बच्चा लोग, ये कांस्टेंट है। हाँ, तो जहां पोटेंशियल एनर्जी बढ़ता है वहां काइनेटिक एनर्जी घटता है, और जब पोटेंशियल एनर्जी बढ़, काइनेटिक एनर्जी बढ़ता है तो पोटेंशियल एनर्जी घटता है। It's very simple, we can understand with one example. मान लो कि शुक्ला मेरे पास ऑफलाइन में आता था और एक दिन होमवर्क करके नहीं आया तो मैं उसको पहाड़ से फेंक दिया, बराबर। अब आप फील कर लेना, अपने आप को ही समझ लो, सचिन सर ने आपको पहाड़ पर से फेंक दिया, ढकेल दिया, जाओ बच्चा जी लो अपनी जिंदगी, सिमरन के पास जाओ, ठीक है। तो जब शुक्ला को या फिर मैंने आपको फेंका तो आप नीचे आ रहे हो, आपकी हाइट तो कम हो रही है ना, आपकी हाइट कम हो रही है, हाइट कम हो रही है, एमजीएच में एच कम हो रहा है तो पोटेंशियल एनर्जी घट रहा है। लेकिन जब आप नीचे आ रहे हो बच्चा तो आपकी स्पीड बढ़ रही है, तो पोटेंशियल एनर्जी घटा, काइनेटिक एनर्जी बढ़ा। जब शुक्ला लुढ़कते हुए जमीन पर आ जाएगा तो उसकी काइनेटिक एनर्जी पीक पर होगी, हाइट कुछ भी नहीं होगा, तो फिर पोटेंशियल एनर्जी जीरो होगा। इट्स सिंपल. दोनों कभी बढ़ते नहीं है साथ में, दोनों कभी साथ में घटते नहीं है। एक बढ़ रहा है तो दूसरा घट रहा है, बढ़ रहा है तो घट रहा है, एक घटेगा तो दूसरा बढ़ेगा। इट्स लाइक दैट. बोलो फील आया बच्चा पार्टी?
Yes sir.
उड़ी बाबा कॉन्सेप्ट जिंदाबाद, बहुत बढ़िया डायलॉग है, उड़ी बाबा कॉन्सेप्ट जिंदाबाद। ये देखो, ये बॉल जब ऐसे जा रहा था, इधर जब आया तो इसकी हाइट ऑलमोस्ट जीरो हो रही है, तो जब पोटेंशियल एनर्जी बढ़ रहा है तो काइनेटिक एनर्जी घट रहा है, काइनेटिक बढ़ रहा है तो पोटेंशियल एनर्जी घट रहा है। क्लियर है? <coughs> चलो, कि कोई प्रॉब्लम इसमें बच्चा लोग, मजा आया?
Yes sir.
बढ़िया, जरा इसे ध्यान से देख लीजिए। ये आपके निखिल बाबा ने स्लाइड मस्त बनाया। शुक्ला इसमें थोड़ा पानी और डाल दे यार।
Yes sir ji.
बढ़िया, अभी प्रॉब्लम्स बहुत सारे करने हैं बच्चा लोग, घबराना मत, बता दीजिए हाउस द जोश।
Hi sir.
बढ़िया, अब देखो बच्चा, इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी की कहानी।
ये फोर्स वर्सेस एक्स का ग्राफ। तो स्प्रिंग के केस में क्या चीज होती है उस चीज को समझें। स्प्रिंग में हमेशा एक फोर्स लगता है जिसको हम लोग बोलते हैं रीस्टोरिंग फोर्स। जैसे कि यहां पर स्प्रिंग का ये नॉर्मल सिचुएशन है, अभी जैसे ही आप स्प्रिंग को खींचोगे एक्स जितना, तो बच्चा स्प्रिंग क्या करेगा, अपने ओरिजिनल पोजीशन में आने की कोशिश करेगा। आप स्प्रिंग को खींचते हो तो स्प्रिंग अपने ओरिजिनल पोजीशन में आने की कोशिश करता है, आप स्प्रिंग को दबाते हो तो वो वापस ओरिजिनल पोजीशन में जाने की कोशिश करता है। तो एक रीस्टोरिंग फोर्स होता है स्प्रिंग के अंदर जो कि डिस्प्लेसमेंट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल में होता है, है ना। ये सही है कि गलत है? गलत है। अभी यहां मेरे को माइनस साइन करना पड़ेगा। क्यों? मैं रीस्टोरिंग फोर्स की बात कर रहा हूं बच्चा। अगर हम इसे खींच रहे हैं तो रीस्टोरिंग फोर्स इधर लग रहा है, डिस्प्लेसमेंट इधर हुआ बट रीस्टोरिंग फोर्स यहां पर है। हाँ अब सही है। प्रोपोर्शनल को जैसे हटाते हो यहां पर एक कांस्टेंट आता है और उस कांस्टेंट को हम लोग क्या कहते हैं बच्चों, फोर्स कांस्टेंट। नीट ने कई बार इस पर से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे हैं, डायरेक्ट। F बराबर माइनस के एक्स से नीट ने डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे हैं, F बराबर माइनस के एक्स से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे हैं, ठीक है। अब सुनिएगा, फोर्स आपका माइनस के एक्स है और क्योंकि x कांस्टेंट या वेरिएबल, ये x लगातार आप खींच रहे हो, जब यहां कर रहे हो तो फोर्स यहां लग रहा है। आप मुझे बताओ ये x कांस्टेंट है या वेरिएबल बच्चा लोग? दिस इज कांस्टेंट और variable, correct, this is variable. और वेरिएबल फोर्स के लिए वर्क डन क्या था? यही था ना, W बराबर इंटीग्रेशन एफ डी एक्स था कि नहीं? This one was the force work formula. तो integration F which is K X and then D X, minus तो सिर्फ साइन को रिप्रेजेंट कर रहा है, मैं उसको हटा देता हूं, तो हमारा k बाहर आ गया, x dx का आंसर आया x square by two. This is elastic potential energy जो कि हम स्प्रिंग के अंदर देखते हैं। स्प्रिंग में हमेशा एक एनर्जी होती है जिसे हम कहते हैं इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला होता है वन बाई टू के एक्स का स्क्वायर। मेरे प्यारे बच्चा पार्टी, इस चीज को ना भूलें, मैं आपको फिजिक्स को बहुत आसान करके समझा रहा हूं। मैं इसमें बहुत डेप्थ में जा सकता हूं बच्चा JEE mains advance point of view से, बट अभी उसकी कोई जरूरत नहीं है। नीट में बहुत सिंपल नॉलेज चाहिए बट परफेक्शन के साथ कि हाफ के एक्स स्क्वायर कब लगता है वो तुम्हें पता होना चाहिए। जब भी किसी स्प्रिंग को हम एक्स जितना खींचेंगे या एक्स जितना स्प्रिंग को कंप्रेस करेंगे तो जो उसकी पोटेंशियल एनर्जी है उसका फॉर्मूला है वन बाई टू के एक्स का स्क्वायर। क्लियर?
Yes sir.
सिंपल, कोई, अ, बकैती नहीं, सिंपल है। यू बराबर हाफ के एक्स स्क्वायर। एक और चीज देखो जो कि बहुत सिंपल वे में मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा, और ये ग्राफ याद रखना फोर्स वर्सेस एक्स का, हाँ ये पोटेंशियल एनर्जी और एक्स के बीच का ग्राफ है, हाफ के एक्स का square. One more very important point, ये जो E बराबर में हमने K प्लस U लिखा है बच्चा लोग, ये E क्या था, एलिफेंट या मैकेनिकल एनर्जी? हाँ जी बच्चा, U is, no no no, U is not potential energy, it is elastic potential energy, spring related energy. E is mechanical energy. अच्छा एक बात बताओ बच्चा, अगर मैं लिखता हूं डेल्टा E बराबर delta K plus delta U, ये चीज कितना होगा? What is the meaning of delta? बहुत अच्छे बच्चा, that is mechanical energy. But what is this delta E? Change. सोचो मैकेनिकल एनर्जी वाज कांस्टेंट, तो उसमें तो चेंज पॉसिबल है ही नहीं। हाँ, इसीलिए ये जीरो हो जाएगा। यानी अगर बच्चा लोग ये पहले 100 जूल था तो फाइनल भी 100 है, इनिशियल भी 100 है, जीरो हो जाएगा। मैकेनिकल एनर्जी में चेंज जीरो हो जाएगा। एकदम सिंपल लैंग्वेज। हम डेल्टा के को डब्ल्यू बोलते हैं, change in kinetic energy W होता है, and then plus delta U, तो डब्ल्यू बराबर आया माइनस में डेल्टा यू। एक बहुत प्यारा रिलेशन आपके सामने जा रहा है। What is W? Work. Work होता है फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। वाह क्या बात है सर। तो F is equal to minus delta U upon में डेल्टा एक्स। गजब, ये जो रिलेशन आया ना बच्चा लोग, ये है relation between force and potential energy. F बराबर minus delta U by delta X. इसे आप एवरेज फोर्स भी कह सकते हो। अगर हम इंस्टेंटेनियस की बात करें तो एफ बराबर में minus D U by D X. आप नीट का पेपर उठाइए, 60 टू 70% टाइम जब इस चैप्टर से क्वेश्चन पूछा है, उसने बड़े सिंपल क्वेश्चन पूछे हैं। उसने क्या किया है, u बराबर लिखा है ए एक्स का स्क्वायर प्लस बी एक्स, आपसे बोला है फोर्स बता दो। नहीं कर सकते आप इसको, कितना सिंपल है। अरे u दिया है, f निकालना, ये रहा फॉर्मूला, बोलो क्या आंसर आएगा। बहुत सिंपल है, बोलो क्या फॉर्मूला आएगा, बोलो क्या आंसर आएगा। Delta is change, yes my बच्चा, बोलिए क्या आंसर आएगा। ऐसे ही क्वेश्चन नीट ने पूछा है बहुत बार। Two A x plus B, so बच्चा ए एक्स का स्क्वायर का डिफरेंशिएशन क्या होगा, two A x plus B. आगे साइन अगर ऑप्शन में दिखे उसे ही सिलेक्ट करना, साइन ना रहे तो मैग्नीट्यूड। बोलो पिक्चर क्लियर?
Yes sir.
इसमें और पैम्पे करूं, एक और ले लो, ये लो, इसका करके बता दो। बी एक्स का क्यूब प्लस ए एक्स, बताओ एफ कितना। अरे कितने भी सवाल आपसे पूछे आप कर सकते हो, मेरे को कॉन्फिडेंस है क्योंकि ये फॉर्मूले से सवाल पूछता है। बोलो आप पेपर उठाना नीट का बच्चा, आप बोलोगे बाबा एसएसपी को याद करोगे, हाँ सर ऐसे सवाल हमेशा पूछता है। F is equal to minus du by dx. Now no need to remember the points. Now you have to remember this formula only. NEET is all about formula and how to apply the formula, and that's it. Correct my dear बच्चा पार्टी, that's it. ठीक है, हाँ बिल्कुल सही है। डिफरेंशिएशन क्या होगा, थ्री बी एक्स का स्क्वायर प्लस ए, खत्म, बराबर, क्लियर है। और पैपे करूं, एक और ले लो, u बराबर two a x plus b x square. बता दो जल्दी से ये लास्ट, फिर मैं स्लाइड के सवाल पर आऊंगा जो कि मैंने आपके लिए बहुत स्पेशली सिलेक्ट किए हैं H C Verma D C Pandey से। और ये मैं आपको बहुत दिल से बोल रहा हूँ बच्चा, अगर आप मेरे लेक्चर्स को दिल से फॉलो कर रहे हो ना तो फिजिक्स आपकी आसानी से नंबर ला के देगा। बस दिल से फॉलो करिए लेक्चर्स को, सेशन को लास्ट तक देखा करिए, एंड जो भी सवाल कर रहा हूँ उसको दिल से करके नोटबुक में प्रैक्टिस करके पी वाई क्यूज पे ज़्यादा फोकस मारो। बहुत अच्छे, वेल डन माय डियर बच्चा लोग, सुपर्ब। करेक्ट आंसर है आपका two a plus two b x and that too in minus, आगे साइन माइनस की रहेगी। क्लियर? चलिए चलो बच्चा, तो ये हम लोगों ने कर लिया, एफ बराबर minus D U by D x. ये देखो स्लाइड के अंदर सब कुछ दे रखा है, है ना, इसलिए आप मेरे स्लाइड्स को जरूर डाउनलोड करना। Now here we have a wonderful problem and this is very very important. Shukle यहाँ रखा है यार, very important for the NEET.
Yes sir. एक में हो गया।
अच्छा एक मैं भूल गया होगा, कोई नहीं, चलो बाकी में किया है ना।
यस।
चलो बच्चा स्टार्ट करो, आपका है, मैं आपको दे रहा हूँ सिक्सटी सेकेंड का टाइम, फिर मैं कराने लग जाऊंगा। सिक्सटी सेकेंड ट्राई करिए बच्चा पार्टी। डायग्राम देख के ही पता चल जा रहा है, यहाँ पर एक ब्लॉक है, बीस सेंटीमीटर से खींचा है, स्प्रिंग है, स्प्रिंग दबेगा बच्चा लोग। इमेजिन करो यहाँ पर होगा क्या, यहाँ पर क्या होगा वो आपको सोचना है। A block of mass 1 kg falls freely on a spring from a height of 20 centimeter as shown in the figure. Find the compression in the spring if its force constant is 600 Newton per meter. Take G is equal to 10 meter per second का स्क्वायर. कोई कहे कहता रहे शुक्ला को पागल दीवाना, शुक्ला तो शुभांगी के साथ लग जाए, शुक्ला को लगे ये तो है अपना। <laughs> क्या बोलता है शुक्ला? अरे तो सच में फेमस हो गया था उस दिन, सब है ना कैटर वेटर सब जो सब बोल रहे थे। बोलो बच्चा क्या आंसर आया?
ये प्रॉब्लम मैंने उठाया है डीसी पांडे और एचसी वर्मा जी में से, ठीक है। आपको जो भी क्वेश्चन कराऊंगा बहुत इंपॉर्टेंट होंगे और बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे नीट के पॉइंट ऑफ व्यू से। इन्हें करके पीवाईक्यूज जरूर करिएगा, बहुत हेल्प होगी आप लोग की। कुछ बच्चे तो ससुर हमारे शादी से बाहर ही नहीं निकल रहे, शादी नहीं हुई है, एंगेजमेंट किए हैं। हमको देख के बहुत सारे लोग सोचेंगे कि अब ऐसा एंगेजमेंट प्लान आउट करेंगे। क्या बोलते हो शुक्ला जी?
यस सर जी।
चलो देखो गलती हो गई भैया, लगता है इंस्टाग्राम पे शेयर करके। समझिए, आइए ऐसे प्रॉब्लम्स को डील करने का अप्रोच क्या है, let's do it together. Abhay Mishra 0.33, let's do it together. जब ये ब्लॉक गिरेगा बच्चा इस पर तो स्प्रिंग कंप्रेस्ड होगी। मैं जैसे सिखा रहा हूं उस चीज को ध्यान से समझिए। जब ये ब्लॉक गिरेगा बच्चा तो ये स्प्रिंग कंप्रेस्ड होगी, यस, हाँ या ना? ये ब्लॉक गिरेगा तो स्प्रिंग कंप्रेस्ड होगी, yes. Now you people have to tell कि सर जब ब्लॉक गिरी तो कौन सी एनर्जी स्प्रिंग को पोटेंशियल एनर्जी दे दी, क्योंकि स्प्रिंग कंप्रेस्ड हुई है। ऐसे सोचो तो स्प्रिंग को पोटेंशियल एनर्जी मिला, इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी, बट वो कौन सी एनर्जी में कन्वर्ट होकर के आई है? हाइट पर था पहले बच्चा लोग। मान लो कि स्प्रिंग इतनी कंप्रेस्ड हो गई, ये स्प्रिंग मेरा पतला सा, ये आपका एक्स है। आपको नहीं लगता कि इसकी potential energy M G H plus X is equal to one by two K X का स्क्वायर? बस टिपिकल नीट प्रॉब्लम, हाँ या ना? करेक्ट। जब ये गिरी तो इसकी पोटेंशियल एनर्जी, बच्चा यहां से फ्री फॉल हुआ यार, तो आपका वेलोसिटी तो जीरो था, काइनेटिक एनर्जी थी ही नहीं, तो पोटेंशियल एनर्जी ही था। तो M G H plus X. ए यार जिन बच्चों ने अपना प्यार नहीं शेयर किया बच्चा लोग, I am requesting to please convert this 1.1 K into 1.5 K at least today session, है ना? हिट द लाइक बटन फटाफट।
Yes sir.
जिन बच्चों ने प्यार नहीं दिया है वो सभी लोग, अब भैंस वाला इंजेक्शन मिलेगा कोरोना के माहौल में। 1.2 K becomes, it should be like 1.5 K। हाँ आप ध्यान से सुनिए, ये पॉइंट समझ पड़ा बस। अब इसके बाद तो सीधा सीधा तुम्हारा कैलकुलेशन है बच्चा लोग, तो आ जाओ हम कर लेते हैं। मास कितना किलो देहल बानी बच्चा लोग? एक किलो, एक लिखा जी कितना 10, हाइट कितनी 20 सेंटीमीटर, तो 0.2 मीटर कर दिया बच्चा लोग। एक्स आपको निकालना है 1/2, के आपका 600 है, ये देखो 600 और एक्स का स्क्वायर। बस अब इसको सॉल्व करना है, 10 इंटू ज़ीरो पॉइंट टू करोगे तो कितना, दस दूनी बीस यानी दो, plus ten X is equal to three hundred X का स्क्वायर। मैं सही जा रहा हूँ कि गलत हूँ?
हाँ, two plus ten x is equal to three hundred. अभी टू कॉमन कर दो बच्चा लोग, तो वन फिफ्टी एक्स का square minus five x minus one equals to zero. क्या बात है, क्या ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है? हाँ जी सर, एक सौ पचास गुणा एक किया तो एक सौ पचास पंद्रह दहाम में डेढ़ सौ, तो एक सौ पचास अंग्रेजी कितना ही पढ़ लो, पहाड़ा हिंदी में याद होता है, क्या बोलते हो बच्चा लोग। तो माइनस पंद्रह एक्स प्लस दस एक्स माइनस में वन बराबर जीरो, कॉमन लिया बच्चा तो पंद्रह एक्स एक्स माइनस में वन प्लस, सॉरी यहाँ पर टेन आएगा, प्लस वन कॉमन लिया तो ten x minus one equals to zero. ये आंसर तो पॉसिबल ही नहीं है क्योंकि एक्स माइनस में हो जाएगा, तो ten x minus one equals to zero, यानी x is equal to one by ten, यानी x is equal to zero point one. बोलिए श्री अम्बे मात की।
जय।
फील आया।
Yes sir.
This was one of the best problem for the work power energy में कॉन्सेप्ट की क्लैरिटी भी हो गई और समझ में भी आया कि एम जी एच वाला क्वेश्चन कैसे करते हैं एंड हाफ के एक्स स्क्वायर के क्वेश्चन को कैसे करते हैं। बोल बच्चा मजा आया है?
Yes sir.
क्या मजा आया है बच्चा बड़े?
Yes sir.
हाँ सुचोष बच्चा बड़े,
Hi sir.
एक बार फिर से देख लो, कुछ प्रॉब्लम है तो पूछो, तब तक हम एक बूंद पानी पी ले।
Yes sir.
वाह, अलग लेवल का आनंद मिला, शानदार। चलो बहुत बढ़िया, अगला सवाल लो बच्चा। अगला सवाल का कॉन्सेप्ट है पावर। पावर, पावर का मतलब होता है शक्ति, शक्ति का मतलब होता है डांसर, डांसर का मतलब होता है शक्ति डांसर। तुम में से है बहुत लोगों की फेवरेट, हमको पता है, हमको भी नहीं पता है। हमारे फेवरेट तो वो थे टनन टन टनन टन टनन टन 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 टन, तब हम लोग आठवीं नौवीं में पढ़ते थे, वो फैन हो गए थे भाई साहब धर्मेश के, पता है आप लोग को? अबे हिंदी में ना बोला शक्ति, शक्ति किसी डांसर का नाम है। कॉलेज से भाग के आते थे, अरे भाई साहब धर्मेश सर का डांस, वो कॉकरोच का डांस देखा आप लोगों ने स्लो मोशन? नहीं पता? धर्मेश सर याद आए? हाँ। <laughs> मेरे फेवरेट तो पोखरियाल साहब चले ही गए, हट ही गए बेचारे। लगता है मोदी जी ने उनका मिमिक्री सुन लिया था मेरा वाला, क्या बोलते बच्चा लोग। ठीक है, तो बच्चा पावर की हम बात करें तो देखो यहाँ पर एक आदमी है शुक्ला जी, बेचारा कितना अच्छा है, देखो कितना काम कर रहा है बेचारा। ये, ये, ये मैं तो काम कर रहा हूँ सर, बारह न्यूटन का फोर्स लगाया, ये ये ये। तो बच्चा बेसिकली हम जितना काम करते हैं कितने समय में, वो हमारे लिए पावर होता है। बहुत सिंपल सी बात है। एवरेज पावर होता है delta W upon delta T, और इंस्टेंटेनियस पावर होता है, अ, D W by D T. अगर हम P बराबर में डी डब्ल्यू अपॉन में डी टी कह रहे हैं बच्चा लोग, तो जो वर्क डन का फॉर्मूला होता है वो F डॉट D होता है, सही है ना?
सही जा रहा हूं ना मैं कि नहीं? कोई बात नहीं। D W by D T, so D by D T, तो एफ डॉट डी, डी के जगह पर आर लिख दूं तो थोड़ा अच्छे से समझ में आए, तो अजीब लगेगा आपको। एफ डॉट आर लिख सकते हैं, आर इज डिस्प्लेसमेंट। अभी आप एफ को बाहर कर दो तो ये हुआ D R by D T और डॉट में बोलो बच्चा D R by D T क्या है? देवांशु श्रीवास्तव ना बच्चा, that is for specially JEE advance. Devanshu Srivastava JEE advance, JEE mains, NEET में बहुत रेयर केस में, बहुत रेयर, बट नहीं आएगा स्प्रिंग को काटने वाला सवाल नहीं। वेलोसिटी, वेरी गुड बच्चा। एक बच्चे ने पूछा सर स्प्रिंग कटिंग वाला प्रॉब्लम, तो बच्चा वो नहीं आता है। P बराबर F डॉट V, सिंपल तीन फॉर्मूले हमारे पास पावर के, delta W by delta T average power, dw by dt that is instantaneous power, and again we have P is equal to F dot V force and then velocity, इसे मैकेनिकल पावर भी कहते हैं। बच्चा पावर का यूनिट बता दो, बहुत आसान है, हर बच्चा बताएगा, गलत नहीं। बोलो पावर का यूनिट बच्चा पार्टी, वॉट, तुम्हारी वाट लगा देते अगर तुमने गलत बोला होता तो, या फिर जूल पर सेकेंड, राइट हो। यूनिट निकाल लोगे सब लोग, M one L two T power minus three, dimension formula M one L two T minus three, this is dimension formula. अब एक बहुत महत्वपूर्ण सवाल, स्केलर क्वांटिटी है कि vector? It's is it is scalar quantity और वेक्टर क्वांटिटी। मेरे पर बहुत सारा जुर्म धार रहे हैं लोग, मैं कंगना रनौत की बात कर रहा हूं। Scalar quantity, this is scalar quantity, क्योंकि एफ डॉट वी है ना, स्केलर प्रोडक्ट है, एफ डॉट वी तो स्केलर क्वांटिटी डायरेक्शन में डिपेंड नहीं करता। अच्छा इसी पर से याद रखो, एक मेगावाट बराबर कितना और एक गीगावाट बराबर कितना? हाँ जी बोलो, एक मेगावाट और एक गीगावाट। मैं मेरे को याद करने का तरीका बताऊं, गीगा देखो छह की तरह है तो इसको उल्टा कर दो, टेन की पावर नाइन और मेगा टेन पावर सिक्स वॉट। हाँ तरीका सुने मैंने क्या बोला, गीगा जी सिक्स की तरह दिखता है, उल्टा करो नाइन, टेन पावर नाइन, मैं ऐसे ऐसे याद किया, मैं भूल जाता हूँ, और मेगा टेन पावर सिक्स है। और एक एक घोड़ा वाला भी था बच्चा लोग, एक हॉर्स पावर बराबर सात सौ छियालीस वॉट। ये सब चीज़ें याद रखिए, नीट में बड़े आ, ऐसे फुद्दू फुद्दू क्वेश्चन आ जाते हैं चार चार मार्क्स में यार, ठीक है। एक हॉर्स पावर सात सौ छियालीस वॉट। इसके साथ साथ एक और चीज़ है आ, कि एक यूनिट बराबर कितना जूल, एक यूनिट बराबर कितना जूल, Kilowatt hour, 1 K W H, three point six into ten to six joule. एक किलोवाट की बिजली एक घंटे तक चले तो उसे हम एक यूनिट कहते हैं। करेक्ट, 3.6 10 पावर 6 जूल। इसमें कोई दिक्कत नहीं ना? क्वेश्चन करते हैं, आ जाओ। इसमें कोई प्रॉब्लम बच्चा लोग? तो आपका कार्य भी हो गया, आपका शक्ति भी हो गया, आपकी ऊर्जा भी हो गई, काइनेटिक भी, पोटेंशियल भी, मैकेनिकल भी, फोर्स और रिलेशन भी देखा, पोटे-, पोटेंशियल एनर्जी स्प्रिंग का भी देख लिया, एक सवाल भी किया, अभी और सवाल करते हैं ताकि और कॉन्सेप्ट आ जाए आप लोगों का।
नहीं सर।
ये सारी चीज़ें हमने देख ली। चलिए दीजिए इसका answer, very very important for NEET. बहुत तेजी से इसका आंसर मेरे सारे बच्चे देंगे एकदम कॉन्सेप्ट के साथ। बोलो श्री अम्बे माता की, सिया बलरामचंद्र की।
जय जय हो।
आप सभी बच्चा पार्टी अपने अपने ऊपर वाले भगवान अल्लाह, ऊपर वाला गॉड, ईश्वर जिसे भी मानते हो उन्हें याद कर लिया करिए सवाल करते वक्त हमेशा। जीरो, करेक्ट। सिंपल सा सवाल था। दीवार पर बच्चा पार्टी हमने 20 न्यूटन का फोर्स लगाया लेकिन वो मूव नहीं हुआ, तो हमारा वर्क डन जीरो हो जाएगा। करेक्ट आंसर आपका जीरो है, इसमें ज़्यादा पैपे नहीं करना है। अगला सवाल आपके स्क्रीन पर है, ये बढ़िया सवाल है, देख लो क्या लिखा है। A linear momentum of a body is increased by 1%, then its kinetic energy increases by. Deepshikha Mishra, thank you बच्चा। Linear momentum of a body is increased by 1%, then its kinetic energy increases by dash dash percent. बोलो 10, 0, 2 and 100. Avanti, thank you बच्चा। हम्म, कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन है, सॉल्यूशन का पता ही नहीं। सॉल्यूशन मिला तो ससुरा क्वेश्चन का पता ही नहीं। चलिए देखिए, आइए ध्यान से। हम लोग बच्चा लीनियर मोमेंटम की बात कर रहे हैं, इज इंक्रीज्ड बाय 1% तो काइनेटिक एनर्जी, काइनेटिक एनर्जी का formula P square by two M, तो K is directly proportional to P square. Yes, एक बात याद रखो शॉर्टकट, जब भी कोई ऐसा रिलेशन हो ना तो ये वाले फंक्शन में 1% से लेकर के 9% तक या तो घटे या तो बढ़े, इसका आंसर ऑलवेज डबल होता है। मैं इसे प्रूफ भी कर दूंगा, बट मुझे नहीं लगता अभी प्रूफ की जरूरत है, याद रख लो तो बेटर है आपके लिए। क्या बोला मैंने, इस तरह का कोई भी फंक्शन हो, चाहे यहाँ कुछ भी हो, a proportional to B square जैसा हो, ये अगर हमारा 1% से लेके 9% के बीच तक घटे या बढ़े तो ये हमेशा डबल होता है। करके दिखाऊं, देखो, चलो k is equal to कुछ कांस्टेंट p का स्क्वायर, इक्वेशन 1। नया काइनेटिक एनर्जी k डैश बराबर कांस्टेंट, मोमेंटम कितना बढ़ा है बच्चा लोग, 1%। अच्छा एक बात बताओ, 1% का मतलब कितना, अगर एक परसेंट बढ़ा दिया इसका मतलब है एक सौ एक बटे में सौ यानी कि वन पॉइंट जीरो वन। चमका, करेक्ट। दो परसेंट बढ़ता तो एक सौ दो बटे सौ, तीन परसेंट बढ़ता तो एक सौ तीन बटे सौ, तीन परसेंट घट जाता है तो नाइन्टी सेवन बाई हंड्रेड, सौ से घटाना है सौ से बढ़ाना है। तो हमारा नया मोमेंटम है एक पॉइंट जीरो एक पी का स्क्वायर। चलो बच्चा एक पॉइंट जीरो एक का स्क्वायर बताओ ना कितना हुआ। हाँ विन्नी एंड ऑल माय बच्चा लोग, यात्री पटेल थैंक यू। बोलो बच्चा लोग वन पॉइंट जीरो वन का स्क्वायर कितना हुआ? वन पॉइंट टू वन तुम्हारे भरोसे। One point two one C as it is and then P का स्क्वायर, इसका स्क्वायर है बच्चा लोग और पी का स्क्वायर भी है, ठीक है। अब देखो ये जो सी पी स्क्वायर है वो क्या है, वो तो के है, तो one point two one and then K, this is all about K dash. अब बच्चा सुनो, नीट में इतना टाइम नहीं होगा लेकिन सिखा रहा हूँ, बस ट्रिक याद रखो, ये ट्रिक है, सिखा रहा हूँ खाली। परसेंटेज निकालने का तरीका होता है final minus initial upon initial into hundred. Final कितना है के डैश, कितना है वन पॉइंट टू वन माइनस में वन इंटू हंड्रेड, तो लगभग कितना हो जाएगा वन पॉइंट टू वन माइनस में वन यानी जीरो पॉइंट टू वन मतलब टू पॉइंट वन परसेंट, यानी कि लगभग टू परसेंट। समझ में आया? अभी कैलकुलेशन जो भी हो यार मेरे, अ, one point zero two zero one है शायद, अच्छा ठीक है, यहाँ पर वट एवर इट इज जो भी है। आपको कौन सा आसान लगा, ये आसान लगा या ये आसान लगा? कुछ भी हो आंसर दो ही आएगा। आज सजिया वे, यहाँ पर वन पॉइंट जीरो टू था, इसका स्क्वायर करने पर तो जीरो टू कर दो, तो जीरो टू कर दो, तो वन पॉइंट जीरो टू कर दो माइनस वन तो जीरो पॉइंट जीरो टू यानी कि टू परसेंट, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ये आसान है ना फर्स्ट वाला, ठीक है। ये ट्रिक लेकिन कब कब तक काम करेगी, एक से नौ परसेंट तक, जैसे ही बढ़ जाए तो रियल मेथड आपके पास है, बराबर। चलो ग्रेट, आगे बढ़ो बच्चा, बहुत सारे सवाल है अपने पास जो कि हमारे डीसी पांडे और इन सबसे कॉन्सेप्चुअल उठाए गए, very important for the NEET, और ऐसे ही सवाल नीट ने पूछा है आपके सामने, दे दीजिए इसका आंसर जल्दी से। With what velocity should a student of mass sixty kg run so that his kinetic energy becomes two seventy joule? Come on. Thank you, Sakshi. Uh, SSP fan cookie ना बच्चे, एक्सरसाइज से ठीक हो गया। Devanshu thank you, thank you Bhumi Gupta.
हम्म, तो इसमें क्या रखा है? इसमें कुछ भी नहीं रखा है बच्चा। बढ़िया, आपके NEET में ऐसे सवाल पूछे गए हैं बच्चा। Kinetic energy half M V square with what velocity, यानी कि काइनेटिक एनर्जी कितनी है 270 गुणिया दो बटे में मास, मास कितना बच्चा 60, and that too in under root कितना हुआ, 6 से 6 कट गया, दो तिहाई छः यानी 3 मीटर पर सेकेंड, खत्म है ना, 3 मीटर पर सेकेंड, करेक्ट बच्चा। ऐसी स्पीड होनी चाहिए आपकी। चलो 3 metre per second is the final answer. We have the next very important problem for the NEET. सवाल पढ़िए, बढ़िया सवाल है, करो। A spring is compressed by 1 centimeter by a force of 3.92. Find the potential energy of the spring when it is compressed by 10 centimeter. अरे बाप रे, 19.6 अवंती बच्चे ने आंसर दिया। थैंक यू काजल बच्चा। सुरंजना सेमीकंडक्टर बिल्कुल भी नहीं। 1.96 everybody is saying, you guys are sure? Thank you my बच्चा फॉर द 1.3 के बच्चों का प्यार। चलो देखो, देखिए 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 ध्यान से देखिए बच्चा, यहां पर क्या बोलता है, spring is compressed by 1 centimetre, यानी एक्स दे रखा है, फोर्स इतना है, तो मैं डायरेक्ट बोलूं के बराबर क्या होगा, एफ बराबर के एक्स, तो के बराबर एफ अपॉन में एक्स, फोर्स आपका 3.92 और एक्स आपका 1 सेंटीमीटर, ठीक है, तो ये आपका न्यूटन पर सेंटीमीटर हुआ आई गेस, अगर मैं गलत नहीं हूं तो। हाँ सही है, न्यूटन पर सेंटीमीटर। चलो के आ गया। अब बोलता है potential energy of the spring when it is compressed by 10 centimetre, नया पोटेंशियल एनर्जी 1/2 के, के बराबर कितना है 3.92 एंड देन एक्स का स्क्वायर, तो 10 इंटू 10 सॉल्व कर दो, 1.96 joule is the correct answer. यानी पहले वाले से तुमने के निकाला, ठीक है, और फिर दूसरे वाले से तुमने हाफ के एक्स स्क्वायर कर दिया। इट्स 1.969, सॉरी कर लो यार पूरा कर लो, मैं, मैं कैलकुलेशन तुम्हारे भरोसे बैठा हूं बच्चा लोग।
It's 19.6। समझ में आ गया है, फॉर्मूला समझ में आ गया है ना? करेक्ट आंसर आपके सामने आ जाएगा, don't worry. It's 1.96 joule, it's 1.96 joule. चलो we have the next problem बच्चा लोग। It's again important for the NEET. How much power is required to lift a body of mass 100 kg to a height of 60 meter in 1 minute? Yes, semiconductor. Yes, Janvi. Thank you, my team, for saying this. Don't spam. अरे वाशु गुप्ता, बस भैया बस, कितना कॉन्ग्रेचुलेशन विश करोगे यार तुम लोग। थैंक यू बच्चा Vashu, thank you, thank you. It's means, it means a lot. पक्का देवांशु, पक्का 100%। आज सजिया वे। Thank you Akanksha Pandit for smiling वाला फेस। बोलो बच्चा, 980 वॉट क्या है सवाल के अंदर? पावर चाहिए ना, तो पावर बराबर क्या होता है? वर्क अपॉन टाइम। अच्छा, work is a kind of energy. बच्चा बॉडी को लिफ्ट किया है तो एनर्जी कौन सी एनर्जी हुई? काइनेटिक या पोटेंशियल? बॉडी को लिफ्ट किया है तो एनर्जी कौन सी हुई? पोटेंशियल एनर्जी। तो हम इस वर्क के जगह पर लिखेंगे एम जी एच अपॉन में टाइम। मास कितना, मास देखो कितना है 100, जी आपका 10, हाइट आपकी कितनी बच्चा 60 मीटर, और टाइम आपका 60 सेकेंड। कट गया ना, एक मिनट बराबर 60 सेकेंड होता है, तो 1000 जूल है, 1000 वॉट, 1000 तो है ही नहीं है। हाय राम, मास कितना था 100 किलो, जी कितनी थी? अच्छा 9.8, 980 सॉरी, हाँ हाँ यहाँ 9.8 ले लो, 9.8 980 वॉट, जी 9.8 दिया, जी करेक्ट है, वही तो मैं सोचा हाय राम बोलने लगा। 9.8, यस 980 वॉट, ठीक है, समझ पड़ रहा है ना बच्चा? बिल्कुल ऐसे क्वेश्चन पूछता है नीट, बिल्कुल ऐसे ही। कॉन्फिडेंस बढ़ रहा है आप लोगों का, आई होप सो। कॉन्फिडेंस बढ़ा बच्चा लोग, कॉन्फिडेंस बढ़ा है मेरे प्यारे नीटानियन बच्चा पार्टी।
यस सर।
गुड। चलो we have the next problem on the screen. A body is displaced by 2 metre. देखते ही जवाब दे दो इसका, वेरी इंपॉर्टेंट बोला है बट बहुत आसान सवाल है। अच्छा सजिया वे बच्चा पार्टी इसका आंसर दीजिए जल्दी से। जी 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 Dixon, quick quick. A body is displaced by 2 metre in the Y, बिना पेन उठाए 2 मीटर वाई डायरेक्शन में है तो दो दूनी चार, चार joule is the correct answer. Good, 4 joule is the correct answer. सभी को समझ पड़ गया ना, इसमें कुछ था नहीं, ठीक है। फटाफट रिवीजन मारते हैं बच्चा लोग, आ भी जाओ। We have the next problem, come on quick बच्चा लोग।
Quick, angle between F बराबर इतना, डी बराबर इतना, कैसे निकालेंगे एंगल? कॉस थीटा से। ये इससे पहले भी करवाया था। W बराबर है F डॉट D, यानी F D cos theta, cos theta को बनाओ सब्जेक्ट, तो कॉस थीटा बराबर F dot D by F D. तो डॉट करेंगे बच्चा तो दो एक कम दो हो गया, माइनस तीन माइनस तीन प्लस नौ हो गया, एंड एक गुणे माइनस ग्यारह माइनस ग्यारह हो गया, अपॉन में एफ डी लिख दो तो ये जीरो हो गया। तो आपका कॉस थीटा शून्य है तो थीटा बराबर 90 डिग्री है, क्योंकि कॉस 90 ही आपका क्या होता है, जीरो। 90 डिग्री। आप लोग इसमें कंफ्यूज क्यों हो जाते हो? नीट वाले बच्चा खास करके, बायोलॉजी वाले मेरे लालो, कॉस जीरो वन है, कॉस 90 जीरो होता है, ठीक है, गलती मत किया करो। आप ये आंसर दे देते हो जीरो, नहीं थीटा चाहिए आपको, कॉस थीटा थोड़ी ना पूछा है, थीटा पूछा है। तो कॉस थीटा जीरो है तो थीटा आपका 90 होगा। बोलो चमचम चमको,
Yes sir.
ग्रेट। चलिए आगे बढ़ते हैं, मजा आ रहा है बच्चा लोग, super fast revision and that too in just one shot. कितने बच्चों को मजा आ रहा है?
Yes sir.
गुडी, pi by two is the correct answer. चलो we have the next problem. Wow, amazing problem taken from uh, one of the very very reputed uh, reference book of DC Pandey and HC Verma. The potential energy of a projectile at its highest point. Highest point पे प्रोजेक्टाइल का potential energy three by fourth of kinetic energy है. Therefore its angle of projection, therefore its angle of projection 30 degree, 45 degree, 60 degree and 75 degree. 30 second से ज़्यादा नहीं दे सकते बच्चा, 30 टू 40 सेकेंड और 55 सेकेंड, 60 सेकेंड। 45 बोल रहे हो तुसी, देख लो बच्चा लोग, तुसी 45 बोल रहे हो। ऐथे देखो क्वेश्चन को समझ लो तुसी, तो तूने ऐसे ही कर लेना बच्चा। क्या बोल रहा है यहाँ पे? Potential energy of projectile at its highest point, highest point is kinetic energy का initial value half m u square. Now potential energy का फॉर्मूला की होएगा? एम जी एच, और एच का फॉर्मूला कल ही पढ़े थे, u square sine square theta upon में two g is equal to one by two m and then u का स्क्वायर। यू स्क्वायर ने यू स्क्वायर को मारा, जी ने जी को मारा, टू ने टू को मारा, थ्री बाई फोर के बोला है ये थ्री बाई फोर, तो यहाँ पर थ्री बाई फोर भी है।
करेक्ट, थ्री बाई फोर के है ना। हाँ, तो मास से मास भी कट जाएगा बच्चों, तो साइन स्क्वायर थीटा बराबर थ्री बाई फोर, तो थीटा बराबर में सिक्सटी डिग्री। करेक्ट, आपका आंसर आएगा सिक्सटी डिग्री। आज सजे आवे, बोलो क्लियर है मेरे प्यारे लाल बाल गोपालो, चम चम चमकीला?
Yes sir.
करेक्ट। कितने बच्चों का आया? गिव मी अ बिग वाला high five, come on give me a big high five. Second step फिर से समझाओ, पोटेंशियल एनर्जी इनिशियल का थ्री बाई फोर्थ है, ये देखो three by fourth of initial kinetic energy. तो पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला एम जी एच, एच कौन सा? मैक्सिमम हाइट, और मैक्सिमम हाइट का फॉर्मूला क्या है बच्चा? अभी तो पढ़ाया था कल प्रीवियस क्लास में काइनेमेटिक्स में, U square sine square theta upon में टू जी, लिख दिया, दोनों तरफ से काट दो। वेरी गुड बच्चों, वेल डन, बहुत बढ़िया। चलिए आगे बढ़ते हैं। 60 degree is the correct answer. We have the next one, और ये सच में बहुत शानदार प्रॉब्लम है, बहुत शानदार प्रॉब्लम है बच्चा। अगर नीट ने कुछ तुमको घुमाना होगा ना इस चैप्टर से, तो वो ये एक ये रहा, ये एक रहा, एक मिलके करते हैं, नहीं तो आपके प्राण निकल जाएंगे, बट मैं तुम्हारे प्राण नहीं निकलने दूंगा, चिंता मत करो। हाँ जी मनीष बच्चा, इसका पीडीएफ आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। अरे भैया गलती से टाइप हो गया है, spherical ball of mass not man, spherical ball of man, आदमी का स्फेरिकल गोला, बड़ा अजीब स्टेटमेंट है गया। खैर तुम सब बहुत खतरनाक हो, कुछ भी मतलब निकालोगे, बायोलॉजी वाले हो। तुम लोगों ने एक चीज़ नोटिस की, मेरे चश्मे ने मुझे धोखा दे दिया बच्चे लोग। ला शुक्ला, चश्मा का एक गायब हो गया,
क्या सर? अच्छा।
एक गायब हो गया बच्चे लोग, एक गिर गया। ला यार,
फूटा नहीं सर।
आह साले किसने नजर लगाई बे,
कोई सर एक
कसम से मैं बिना चश्मे के विधवा हो जाता हूँ ऐसा लगता है बच्चा लोग। मेरा वो वाला लिया ना, गुलाबी वाला, फटाक से गुलाबी, बट शटर खुला है कि बंद है?
सर यही है।
ला दे दे, यहाँ नहीं है, मैंने वहाँ देखा था, यही है।
नहीं।
धन्यवाद।
मैंने ही लाया था जी।
गुलाबी आंखें पकड़ूंगा कल ये लेंस कार्ट वाले को, कसम से। हाँ मेरे को विधवा जैसा फील आता है, विधवा <laughs> मतलब वैसे चश्मे वाला नंबर नहीं है बच्चा लोग, लेकिन लाइट में पढ़ाते पढ़ाते ना आंखें एकदम दर्द करने लग गई। अचानक ही झुका, चश्मा निकल गया, चश्मा ससुरा हमको धोखा दे दिया। क्या बोलते बच्चा लोग, आजकल लोग धोखा देते रहे, ये तो खैर चश्मा ही है। क्या बोलते हो शुक्ला जी?
यस सर जी।
शुक्ला जी भी तो धोखा देते ही है ना।
नहीं।
कूल लगता हूँ, लेकिन मेरी आंखें बहुत छोटी हैं, ऐसा मेरे दोस्त चिढ़ाते हैं मेरे को।
नहीं सर।
दोस्त क्या आपकी मैडम ही बहुत ज़्यादा चिढ़ाती हैं, जिनसे एंगेजमेंट किए हैं, बोलती तुम्हारी आंखें चूटी जैसी है। हम कहे छोड़ दो फिर हमको, फिर कहती नहीं। <laughs> क्या बोलते शुक्ला जी?
Yes sir.
बंधन में बांध लिए हैं, अब वो खुद ही नहीं जाना चाहती तो हम क्या करें। क्या बोलते शुक्ला जी?
यस सर जी।
चलिए, आ कूल, <laughs> बढ़िया, शानदार। तो आपके बाबा एस एस गुलाबी वाले चश्मे में सवाल को सॉल्व करेंगे। आइए Deepali, thank you so much बच्चा, थैंक यू सो मच। आइए क्वेश्चन को करते हैं बच्चा लोग। तो एक स्फेरिकल बॉल ऑफ मैन नहीं है बच्चा लोग, मास है। और चलिए देखते हैं, stationary at the top of a hill, तो पहाड़ बना देते हैं। पेन कहाँ नहीं चला हमारा। हाँ जी बच्चा, तो ये हमने बनाया पहाड़, और पहाड़ की जो हाइट है ना वो 100 मीटर रखी है। चलिए तो हम लोग भी 100 मीटर रख देते हैं। और यहाँ पर गेंदा हमारा है, हमारा नहीं मतलब बॉल का <laughs> मास दे रखा है, दैट इज 20 के जी। उसके बाद कहता है is stationary at the top of a hill. बच्चा अगर ये स्टेशनरी है तो इसकी कौन सी एनर्जी जीरो है, काइनेटिक या पोटेंशियल? जो है ऊपर वाले का दिया बेस्ट है। बिल्कुल श्रीवास, बिल्कुल बिल्कुल सही। चलिए बच्चा, कौन सी एनर्जी जीरो है अगर वो टॉप ऑफ द हिल पर है और उसकी वेलोसिटी जीरो है तो एनर्जी जीरो है, काइनेटिक जीरो है ना, बट क्या पोटेंशियल भी जीरो है? नहीं, पोटेंशियल जीरो है क्या बच्चा लोग? नहीं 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 नहीं, पोटेंशियल जीरो नहीं है, काइनेटिक जीरो है। ओके, फिर बोलता है बच्चा लोग it rolls down a smooth surface, ये ऐसे रोल किया आया to the ground and climb up another hill of height 30 metre. ये ऐसे चला गया 30 मीटर पर, फिर से ऐसे आया उई करके यहां पर चढ़ गया, बराबर, फिर से रोल डाउन किया। अब सवाल हम पढ़ चुके हैं, करवा चुके हैं तो याद है हमको, 20 मीटर के हाइट पर चला गया और फिर यहां पर ऐसे चलने लगा, ठीक है, यहां पर ऐसे चलने लगा, इसका मास एम दे रखा है। आपसे सवाल बोलता है then the velocity attained by the ball is, क्या बात है, यहां पर उसको कितनी वेलोसिटी मिली। आप खाली मुझे इतना बता दो कि यहां पर कौन सी एनर्जी किस में कन्वर्ट हो रही है। Just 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 tell me बच्चा पार्टी, चैट सेक्शन आप सबके लिए खुला है। कौन सी एनर्जी किस में कन्वर्ट हुई है? हम्म, पोटेंशियल एनर्जी काइनेटिक एनर्जी में ये कह दोगे तो थोड़ा गलत होगा। क्यों? क्योंकि जब बॉल यहां पर पहुंचा ना तो वो हाइट पे भी है और चल भी रहा है बच्चा। तो यहां पर आप ऐसे समझो कि initial mechanical energy is equal to final mechanical energy, यानी काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी का सम इनिशियली और काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी का सम फाइनली सेम है, क्योंकि मैकेनिकल एनर्जी तो कांस्टेंट होता है, इसको हम कहते हैं कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी। हाँ सर, तो काइनेटिक एनर्जी पहले जीरो था बट पोटेंशियल एनर्जी आपकी एम जी एच, एच आपका पहले कितना बच्चा 100। फाइनली बच्चा लोग हमारा पोटेंशियल एनर्जी एम जी ट्वेंटी है, एम जी ट्वेंटी है, प्लस कितनी वेलोसिटी से चलने लगा तो हाफ एम वी स्क्वायर, नहीं आया कि आ गया, ये लगेगा यहाँ पर। पुट काइनेटिक एनर्जी जीरो पहले क्यों? क्योंकि हाइट पर रेस्ट पर था, हाइट थी पोटेंशियल एनर्जी, जमीन पर नहीं आया है, थर्ड ट्वेंटी मीटर के हाइट पर है, बस हो गया। अब तो इसको आप सॉल्व कर लो, मास से मास काट दो, जी और 100 आपका 1000 हो गया, ये आपका 200 हो गया, प्लस मास आपका कितना है बच्चा लोग 20 किलो है, मास तो कट गया बच्चा लोग, we square by two solve करिए तो वी बराबर में 40 मीटर पर सेकेंड आएगा। देख के ही पता चल जा रहा है, हज़ार माइनस दो सौ, आठ सौ, आठ सौ, सोलह सौ, वी बराबर 40। आज सजे वे कॉन्सेप्ट क्लियर है बच्चा लोग? बोलो फील आया?
Yes sir.
प्रियंका गायकवाड़ बच्चा, एक बॉल है किसी हिल पहाड़ से छोड़ा गया, रोल हुआ, फिर ऐसे 30 मीटर पर चला गया, फिर रोल हुआ, फिर ऐसे चलने लगा। तो जब यहाँ चल भी रहा है और हाइट पे भी है तो यहाँ का पोटेंशियल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी इधर के पोटेंशियल काइनेटिक की जरूरत, इसको लेने की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि यहाँ तो हाइट पर आया और हमको वेलोसिटी चाहिए। तो मैं यहाँ का मैकेनिकल एनर्जी और यहाँ का मैकेनिकल एनर्जी कंपेयर करूंगा, बिकॉज मैकेनिकल एनर्जी कभी भी चेंज होने वाली नहीं है। बोलो चमको।
Yes sir.
Very good my dear student, correct answer आपका 40 metre per second. Let's talk about the next one. Wonderful problem. कितने लोगों ने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन किए तो ऐसे सवाल देखे होंगे। बहुत बढ़िया सवाल है ये, मिलके करते हैं, आ जाओ मिलके करते हैं बच्चा। बहुत बड़े बेहतरीन प्रॉब्लम है work power energy का, इट्स अ बेहतरीन प्रॉब्लम। पीडीएफ बच्चा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में बॉक्स में मिलेगा जैसे सेशन खत्म होगा उसके बाद। चलिए देखिए, a mass of M K G is suspended by a weightless string. समझना ध्यान से, ये वेटलेस स्ट्रिंग है, ये रहा कैपिटल एम का mass. The horizontal force that is required to displace it, यहां पर कितना हॉरिजॉन्टल फोर्स लगाऊं कि ये यहां से 45 डिग्री का एंगल बना ले, ये 45 डिग्री का एंगल बना ले, बराबर। वर्टिकल डायरेक्शन फोर्स आपको चाहिए। बेहतरीन प्रॉब्लम है, सीखना है, गिव मी योर हैंड।
जो मेरा रियल बच्चा होगा वो अपने बाबा एसएसपी को, अपने बड़े भाई को अपना हाथ देगा फटाफट। क्वेश्चन बहुत बार आया, yes give me your hand, come let's understand. Correct, देखिए ध्यान से बच्चा, ये बॉल की लोएस्ट पोजीशन है। आप बताओ कि ये बॉल इस पोजीशन पर है तो उसकी हाइट कितनी है, इस रेफरेंस से हाइट कितनी है? Zero zero zero, correct correct, zero, क्योंकि यहीं पर है ना। लेकिन अगर ये रेफरेंस है तो जब ये बॉल यहां चला जाएगा तो उसकी हाइट ये हो जाएगी। एम आई करेक्ट? ये हाइट हो जाएगी। अच्छा, ये आपका लेंथ था एल, ये भी आपका लेंथ है एल। अगर मैं यहां एक लाइन खींचूं, 45 डिग्री का एंगल है, तो बच्चा इसकी वैल्यू क्या होगी? 45 है ना, तो ये आपका हुआ एल बाई रूट टू और ये भी है आपका एल बाई रूट टू। बोलो यस और नो। अब अगर ये एल बाई रूट टू है, कौन सा मैं कलर चेंज कर देता हूं ताकि आपको समझ में आए, ये आपका एल बाई रूट टू है, तो बच्चों एच कितना हुआ? क्या आपका एच हो गया L minus L by root two? बोलो यस और no.
Yes sir.
Correct sir, मजा आ गया। ये पूरा एल बाई रूट टू है, 45 डिग्री का एंगल है, ये एल है तो ये एल बाई रूट टू। अब ये एल बाई रूट टू, ये पूरा एल, तो बचा हुआ एच कितना? L minus L by root two. सुनिए बच्चा ध्यान से, आपने जो यहां पर एनर्जी दी, फोर्स लगा करके डिस्प्लेसमेंट दिया, वो किस में कन्वर्ट हो रहा है? पहले तो समझो कि W बराबर F into displacement is equal to M G H. Clear है क्या ये बात? सिंपल कॉन्सेप्ट है, F into displacement is equal to M G H. Work यहां पर पोटेंशियल एनर्जी में कन्वर्ट हो रहा है, एनर्जी आपकी पोटेंशियल एनर्जी में कन्वर्ट हो रही है। यस, आपका फोर्स हमें निकालना है, बट डिस्प्लेसमेंट कितना है? तो डिस्प्लेसमेंट इतना है और ये वैल्यू भी आपकी कितनी है? एल बाई रूट टू। तो बच्चा ये हुआ L by root two M G और एच। एच की वैल्यू देखो, एल कॉमन करो, एल कॉमन किया, रूट टू लिया एलसीएम, खेला खत्म, पैसा हजम, भौची नाचे छम्मा छम, बस हो गया। एम जी रूट टू से रूट टू कट गया, M G root two minus one, answer. Feel आया बच्चा लोग या ऊपर से चला गया?
फील आया सर।
एकदम बढ़िया शानदार तरीके से फील आया है क्या?
Yes sir.
मजा आया Feel के साथ?
Yes sir.
Should I repeat?
Yes sir. No sir.
एक बार फिर से देखना चाहते हो तो देख लो। बहुत सिंपल कर रहा हूं मैं फिजिक्स आपके लिए, एंड ट्रस्ट मी माय बच्चा पार्टी, फिर फॉलोइंग my lecture from दिल से ना, फिजिक्स आपके लिए इश्क मोहब्बत हो जाएगा। आपको फिर और किसी से इश्क मोहब्बत करने की जरूरत नहीं है। फिर बाद में बोलोगे सर हमारी वाली हमको छोड़ के चली गई।
यहाँ पर आपने फोर्स लगाया, डिस्प्लेसमेंट एल बाई रूट टू, ये फोर्स लगने से हाइट मिला उसको, यानी एफ डी बराबर एम जी एच। हाइट कैसे निकाला, ये एल बाई रूट टू था, ये पूरा एल है, तो L minus L by root two यानी L by root two that is H. Okay, चलो let's understand the next problem. Yes, my dear student, again a very interesting question. Again a very interesting question from this work, power and energy problem. Again a very interesting problem from this work, power and energy. मिलके करना चाहते हो या आप लोग करोगे ट्राई? आ जाओ मिलके करते हैं। The relation between position x and time t is root x plus 3 given है, where x is in the meter and time is in the second. पहला सवाल बोलता है displacement of the particle when its velocity becomes zero. Displacement बताओ when the particle when its velocity becomes zero. बच्चा, हाँ बच्चा ध्यान से देखिए, जो हमारा t बराबर अंडर रूट में x प्लस थ्री है ना, हम उसे थोड़ा चेंज करते हैं, रूट x को सब्जेक्ट बनाते हैं, तो ये हुआ t माइनस में थ्री, तो x बराबर हम लिख सकते हैं t माइनस थ्री का होल स्क्वायर, रूट को हटा दिया, करेक्ट है, तो ये हुआ t स्क्वायर माइनस में सिक्सटी प्लस में nine and that is all about x। हम वेलोसिटी कैसे निकालते हैं, डिफ्रेंशिएशन करके, टू का स्क्वायर का टू टी, सिक्सटी का आपका छः, वेलोसिटी जीरो बोला तो टाइम आपका तीन सेकेंड आ गया, ठीक है ना, टाइम आपका तीन सेकेंड आ गया। बोलता है कि डिस्प्लेसमेंट बताओ जब वेलोसिटी जीरो हो गई, तो डिस्प्लेसमेंट जीरो होने के लिए, वेलोसिटी जीरो होने के लिए टाइम आपका तीन सेकेंड है। Now displacement is what? It is X F minus X I. This is the formula of X. तो जब मैं टाइम तीन रखता हूं तो मेरे लिए एक्स एफ वही है, तो एक्स एफ आपका जीरो है और एक्स आई मेरा कुछ नहीं है, टाइम स्टार्टिंग में जीरो होता है, तो जीरो माइनस तीन यानी माइनस तीन का स्क्वायर मतलब नौ, यानी आपका डिस्प्लेसमेंट आया बच्चा लोग माइनस में नाइन मीटर। ये बहुत प्यारा सवाल है ये आपका, ये डीसी पांडे से उठाया हुआ है। क्लियर हुआ क्या? इसी में दूसरा सवाल देखिए, ये आप लोग ट्राई करेंगे। We have the next problem. If a constant force acts on the particle, find the work done in first six, six second. Work done in the first six second.
अरे आपको रूट स्क्वायर नहीं मारोगे तो x कैसे निकलेगा, x नहीं आएगा तो फिर वेलोसिटी कैसे निकालोगे? पहले सवाल में वेलोसिटी पूछा है, पूरा रिपीट कर दूं, देख लो। टाइम आपको दे रखा था, हमको वेलोसिटी को जीरो करना है, यहाँ बोल रहा है ना वेलोसिटी बिकम जीरो तो टाइम कितना या डिस्प्लेसमेंट कितना, तो मैं वेलोसिटी कैसे निकालूंगा, dx by dt से, इसलिए मेरे को रूट एक्स को सब्जेक्ट बनाना पड़ा। तो जब आप रूट एक्स को सब्जेक्ट बनाओगे टी माइनस थ्री आया, रूट को हटाने के लिए स्क्वायर मार दिया, ब्रैकेट को ओपन करा, dx by dt करा जो कि मेरा वेलोसिटी है जीरो, तो टाइम तीन सेकेंड आ गया। अभी मेरा फाइनल टाइम है तो एक्स एफ यानी टी बराबर तीन में से तीन गया तो जीरो, एक्स आई टी बराबर जीरो माइनस तीन का स्क्वायर मतलब नौ, यानी माइनस नौ। अभी फील आया, अभी फील आया, गुड, यस बच्चा मुस्कान, थियरी इज डन, हम्म करेक्ट।
Yes sir.
अब हमारा दूसरा सवाल था कि अगर कांस्टेंट फोर्स लगे पार्टिकल पे तो find the work done in the first six second. Work is equal to F D cos theta. What is this D? Displacement. F D cos theta लिखा। अब डिस्प्लेसमेंट आपका कितना है पहले छह सेकेंड में, हा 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 हा, तो डिस्प्लेसमेंट है आपका X F minus X I. X F पहले छह सेकेंड में, यहां रखो छह, यहां रखिए छह, तो छह माइनस तीन, तीन का स्क्वायर नौ, माइनस एक्स आई कितना, जीरो। एक्स आई जीरो नहीं है, एक्स आई मतलब एक्स में टाइम को जीरो रखना होगा। फील करिए जो मैं बोल रहा हूं। एक्स एफ मतलब फाइनल पोजीशन, फाइनल पोजीशन मतलब फाइनल टाइम, एक्स आई मतलब इनिशियल पोजीशन मतलब इनिशियल टाइम, इनिशियल टाइम क्या होगा, जीरो। ये नौ कैसे आया फाइनल, मेरे को ये बोल रहा है छह सेकेंड, छह में से तीन गया तीन का स्क्वायर मारा तो नौ, फिर जब मैं जीरो रखूंगा तो फिर वापस नाइन आ जाएगा, तो डिस्प्लेसमेंट ही जीरो हो गया, इसलिए वर्क क्या होगा, जीरो। नहीं आया, नहीं आया, नहीं आया, नहीं आया, नहीं आया, के फील आया, के फील आया, के फील आया। जिन बच्चों ने ध्यान से सुना उनको समझ में भी आया होगा और मजा भी आया होगा। भजिया, वेरी गुड ज्योत्सना, आ गया सर, मजा आया बच्चा लोग आज का क्वेश्चन करके, दैट्स ग्रेट। एक बहुत शानदार प्रॉब्लम है मेरे पास, आइए देखिए, very interesting problem, very interesting problem. एक बुलेट है, is fired into a huge wooden block. तो एक बुलेट है और वो लकड़ी के ब्लॉक में जाके घुस गया, धबाक। ये हमारा वुडन ब्लॉक, इसके अंदर चला गया। अच्छा, the bullet while moving inside the block loses half the velocity when it travels 6 centimetre inside the block. यहां सिक्स सिक्स लिखा है, 6 सेंटीमीटर इनसाइड द ब्लॉक। बच्चा सुनना ध्यान से, ये जिस वेलोसिटी से एंट्री लिया 6 सेंटीमीटर डिस्टेंस कवर करने के बाद इसकी वेलोसिटी आधी हो गई। ऐसा मैं नहीं कह रहा हूं, क्वेश्चन कह रहा है। फिर सवाल क्या बोलता है, how far then would it go inside the block, और ये अंदर कितना जाएगा मुझे क्या पता, मैंने एक्स माना, बट इतना पता है कि लास्ट में उसकी वेलोसिटी जीरो हो जाएगी। क्या ये बात समझ में आया?
Yes sir.
How far would it go inside, और कितना दूर जाएगा, तो एक्स जितना मैंने माना। इसको कैसे Solve करें, बहुत शानदार प्रॉब्लम है, ध्यान से देखिएगा। हो मुझे छोड़ के जो चले जाओगे बड़ा पछताओगे। क्या बोलते हो शुक्ला जी?
Yes sir ji.
पक्का यार तू बैठेगा अकेले? ठीक है चलो, इसको कैसे Solve करेंगे बच्चे लोग? हम्म, आ गए सारे बच्चे मेरे साथ वापस?
Yes sir.
हम्म, इसे Solve करने के लिए हमें लगाना पड़ेगा थोड़ा दिमाग। चलिए यहां पर एक स्लॉट है, मैं यहां पर लगाने जा रहा हूं फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट यानी 6। मैं लगाने जा रहा हूं work is equal to delta K, change in kinetic energy one by two M final velocity का स्क्वायर, फाइनल वेलोसिटी है you by two, तो U square by four minus initial velocity U square, यानी F times of six is equal to M by two. ये आया बच्चों, अ, माइनस में three U square by four, equation number 1। क्या चमका है?
Yes sir.
हाँ, अब सेकेंड स्लॉट ये वाला, इसमें भी मैं वापस वही फॉर्मूला लगा रहा हूं, F into displacement change in kinetic energy, यानी m by two, final velocity is 0 minus initial velocity is u by two which is u square by four, यानी F times of x m by two and minus u square by four, equation number 2। हर बच्चे को चमको।
Yes sir.
Let's divide this two equations. यहाँ एफ बाई सिक्स है, यहाँ एफ बाई एक्स है, डिवाइड करो तो एफ से एफ कट जाएगा, तो six by x, M by two से एम बाई टू कट जाएगा, three U square by four है यहाँ पे और यहाँ पे यू स्क्वायर बाई फोर है, ये कट गया तो एक्स बराबर में आया आपका 2 सेंटीमीटर। बोलो चमचम चमको।
Yes sir.
One of the best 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 problem बच्चा लोग, from the chapter work power and energy. So how's the जोश बच्चा लोग, How's the जोश?
Hi sir. Hi sir.
<coughs> इसका एक शॉर्टकट बताऊं, ये जितना भी अंदर जाए ना, हर बार बच्चा पार्टी डिवाइड बाई थ्री करना, आपका आंसर यही आएगा। रिपीट करने को कुछ बच्चे कह रहे हैं, ये स्लॉट के लिए वर्क एनर्जी थियरम, ये स्लॉट के लिए वर्क एनर्जी थियरम। यहाँ वेलोसिटी u था, यहाँ वेलोसिटी u by two था, तो फाइनल ये है, ये इनिशियल है, half m v square minus u square, और फिर यहां पर रुक गया, वेलोसिटी जीरो हो गया, so half m zero square minus this, correct. तो बस दोनों बार लगाए, डिवाइड किया, आंसर। बट आपको शॉर्टकट बताता हूं क्योंकि ये नीट में बड़े बार पूछा है, देखा है मैंने, अच्छे अच्छे टाइम पर पूछा है, बड़े सारे कंपटीशन में पूछा है, it's not about only NEET. बच्चा इसका शॉर्टकट है, जितना भी डिस्टेंस ट्रेवल करे हर बार डिवाइड बाई थ्री करो, आपका आंसर वही आएगा। बोलिए श्री अम्बे मात की।
जय।
बोलो फील आया बच्चा, मजा आया बच्चा party?
Yes sir. Yes sir.
Thank you so much. आप लोग इतने देर तक पूरा सेशन देखें, उसके लिए तहे दिल से आप सभी का शुक्रिया। आप लोग की एनर्जी ऑसम, सुपर्ब एंड मज़ेदार थी। You all have been a such a wonderful, wonderful audio, wonderful audience so far, my dear students. अब तक VEDANTU MADE EJEE के हिस्ट्री में आठ नौ महीने से पढ़ा रहा हूँ मैं, लेकिन सबसे अच्छी ऑडियंस आप ही लोग हो बच्चा लोग। मज़ेदार तरीके से मज़ा आ गया। It's done from today's session. मज़ा आया सब लोगों को।
Yes sir.
आज की क्लास की नोट्स आप लोगों को मिल जाएगी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, टेलीग्राम में जा करके डाउनलोड कर लेना और इसे अच्छे से बच्चा पार्टी रिवाइज कर लेना आज आप जो भी पढ़े हो। एंड ट्रस्ट मी माई बच्चा पार्टी, जरा से भी तकलीफ आ रही है कि फिजिक्स में या केमिस्ट्री में या बायोलॉजी में आपको डाउट पूछना है, या आप पेपर सेट चाहते हो, नोट्स चाहते हो, लगातार टेस्ट आपको चाहिए, सीरीज एक प्रॉपर चल रही है वेदांतु का Crash Course, आपको सिर्फ पे करना है सिक्स थाउजेंड रुपीज रुपीज बच्चा पार्टी। सुनीट कोड लगाइए, बैच आप ज्वाइन कर सकते हैं फिफ्थ जुलाई वाली, तीन ही दिन हुए हैं, जो भी छूटेगा वो आपको वापस करा दिया जाएगा। लाइव क्लासेस हमारी पैरेलल पे चल रही है यूट्यूब के अलावा वेदांतु के वे प्लेटफॉर्म पर, and for that you have to pay only six thousand rupees. बच्चा कम ऑन यार, अपना बड़ा भाई समझते हो मुझे, मुझे मानते हो और आपको मज़ा आ रहा है, मेहनत देख रहे हो आप लोग, हमारी पूरी टीम की मेहनत देख रहे हो वेदांतु मेड ईजी की, तो this course is for all my बच्चा पार्टी जिन्हें तकलीफ आ रही है कि कैसे पढ़ें लास्ट में, प्रॉपर अटेंशन चाहिए, सर से हमें डाउट क्लियर करना है, स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए, सिलेबस कैसे ख़त्म करना चाहिए, आप सबका सॉल्यूशन एक ही है, वेदांतु का Crash Course। यूट्यूब से पढ़ रहे हो बच्चा लोग, अगर आप ये भी ज्वाइन कर लोगे ना तो आपका प्रिपरेशन अलग लेवल का हो जाएगा। So just go there, video का डिस्क्रिप्शन बॉक्स, सुनीट कोड लगाना है एंड सिक्स थाउजेंड रुपीज़ पे करना है, अदरवाइज ये टेन थाउजेंड हो जाएगा बच्चा लोग। तो ज़रूर Crash Course ज्वाइन करो। अगर मैं बात करूं बच्चा पार्टी आपके इस Crash Course के प्राइस की, तो ज़रा सोचिए आप इस छः हज़ार रुपये दे करके आप अगर एक अच्छा रैंक लेकर के गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन ले लेते हो तो आपके प्राइवेट कॉलेज के पचास से साठ लाख रुपए बच जाते हैं।
ठीक है, तो बहुत ज़्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। छः हज़ार रुपये कुछ भी नहीं है आज के टाइम में बच्चा, हार्डली दो हज़ार रुपये पर सब्जेक्ट पड़ता है। और थर्टी टू चैप्टर से मैं डिवाइड करूँ ना, फिजिक्स के थर्टी चैप्टर से डिवाइड करूँ तो दो हज़ार डिवाइड बाई तीस कर लीजिए यार, हज़ार बारह सौ, बहुत हज़ार बारह सौ बहुत ज़्यादा बोल दिया यार, कितना हुआ शुक्ला जरा डिवाइड करिए तो तीस करिए, दो हज़ार बटे तीस करिए।
यस सर जी।
वन पॉइंट फाइव के बच्चों के प्यार के लिए तहे दिल से शुक्रिया, thank you अभितिथि का।
छाछठ सर, छाछठ।
सिक्सटी सिक्स रुपीज़ पर सब्जेक्ट बच्चा लोग, सिक्सटी सिक्स रुपीज़ पर चैप्टर, यानी साठ रुपए में आप फिजिक्स का एक चैप्टर पढ़ोगे, क्योंकि दो हज़ार रुपये तो पड़ा एक सब्जेक्ट का। तो जरूर ज्वाइन करो बच्चा।
Yes sir.
मैं खुद वेव प्लेटफॉर्म पे चार से पाँच बार पढ़ा चुका हूँ, पूरा Crash Course खत्म कर दिया। अगर आप एक बार जुड़ जाओगे ना तो फिर मेरी भी कोर्सेज की रिकॉर्डिंग आपको मिल जाएगी, ठीक है। तो जरूर ज्वाइन करिए बच्चा पार्टी। आज से क्लास की नोट्स आपको टेलीग्राम में मिल जाएगी, उसे डाउनलोड कर लीजिए। तो आपके सामने ही मैं इसे डाउनलोड कर देता हूँ ताकि, हाँ डाउनलोड तो ऑलरेडी मैंने करके रखा है, मैं अभी आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड भी कर दूंगा। एंड ज़रा देखते हैं कौन कौन से बच्चा लोग अभी इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया बच्चा लोग तो इंस्टाग्राम पे मेरे को फॉलो कर सकते हो, that is your Baba S S P Sachin sir physics.
Yes sir.
And yes my dear student, this is your complete work done. Yes, तो लगभग चार सौ बच्चे जुड़े हैं यार। शुक्ला जी जरा एक बार जोरदार तालियां बजा दो शुक्ला जी सही बच्चों के लिए। Thank you, thank you, thank you, thank you so much बच्चा लोग, thank you so much my Lal Bal Gopal. चलिए तो तहे दिल से आप सभी का शुक्रिया बच्चा party, thank you so much. And yes of course this is India's biggest NEET channel बच्चा party, VEDANTU NEET MADE EJEE, जिसे अरविंद भैया ने बना करके इतना बड़ा किया है, उसे हम जैसे, अ, जो उनके छोटे भाई हैं बाबा एस एस पी हैं एंड बाकी मेरी पूरी टीम है, Rajni ma'am, Vinay sir, Meenakshi ma'am, Bhumika ma'am and usual PU sir, उसे और बड़ा करने के लिए पूरी कोशिश और मेहनत करेंगे बच्चा लोग। सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लेना, एंड वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ही जाओगे ना तो हमारी सारी की सारी डिटेल्स आपको मिल जाएगी बच्चा। Crash Course दिया है, सिक्स थाउजेंड रुपीज़ ये है, क्लिक करिएगा, सारे अमेजिंग बेनिफिट्स आपको मिल जाएंगे। आप हमारे टेस्ट सीरीज को भी ज्वाइन कर सकते हो, लेकिन मैं आपको कहूँगा जब आप Crash Course ज्वाइन करोगे तो उसी में सब कुछ मिल जाएगा, ठीक है, ओके। एंड साथ ही साथ बच्चा लोग, यस, तहे दिल से आप सभी का शुक्रिया, thank you, thank you, thank you so much for the one point five के बच्चों का प्यार। अब मुझे बता दीजिए मजा आया सही बच्चों को आज के सेशन में?
Yes sir.
अरे इतने जल्दी भाग रहे हो यार, मत भागो, आज तो ग्यारह बजे सेशन जल्दी खत्म हुआ हमारा, नहीं ग्यारह दस हो चुका है। सबको मजा आया?
Yes sir.
Thank you Kittu, so sweet of you बच्चा, thank you, thank you, thank you so much. Every बच्चा party has enjoyed the class,
Yes sir.
Lovely.
Thank you Manvi, thank you Krisha, thank you Amant, Jyotsna, Maitri, Muskan, Vinita, and so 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 happy you guys have been super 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 amazing all our audience बच्चा लोग so far on the journey of VEDANTU MEDE EJEE platform. Rashi Agrawal is there and all my बच्चा parties. Thank you so much. तहे दिल से आप सभी का शुक्रिया। तो बता सकते हो कल कौन सी क्लास लगेगी आप लोगों की? हाँ, <laughs> that's, that was the question. Well बच्चा, कल हमारा rotational motion work power energy के बाद वही होगा। रोटेशनल मोशन बहुत शानदार है, कल तीन घंटे भी लग सकते हैं, तो मस्त बैठिएगा, ठीक है। और क्लास में कोई बच्चा खाता हुआ मुझे नहीं मिलना चाहिए। अब कैसे सर, आपको कैसे पता चलेगा सर, हम तो कुछ भी खा लेंगे। नहीं बच्चा, सात से साढ़े आठ के बीच में कुछ भी खा लिया करो, कुछ भी नहीं मतलब अच्छा खा लिया करो, रात को इस टाइम पे नहीं। अभी घर पे जा कर के सोने का मेरे को नहीं है, मैं तो थोड़ा काम ही करूँगा, बट, uh, थोड़ा फ्रूट्स खा लिया करिए, that's very good for the health, but खाना नहीं खाने का।
Okay sir.
शुक्ला बोल रहा है ओके सर, ओके ठीक है।
Yes sir.
एंड आप में से जितने ही बच्चे हो, मैं सभी लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा, जरा सी भी तकलीफ आ रही है बच्चा लोग, थोड़ा भी लग रहा है आपको नीट का प्रॉब्लम्स इधर उधर की प्रिपरेशन कैसे करें, ट्रस्ट मी माय डियर बच्चा लोग, सो मेनी स्टूडेंट्स, बहुत सारे बच्चा लोग ऑलरेडी नीट का Crash Course वेदांतु पे ज्वाइन कर चुके हैं। अमेजिंग तरीके से आपको पूरा पढ़ाया जाएगा, बेसिक से लेकर के सब कुछ करा देंगे, साठ सेशन में पता भी नहीं चलेगा और कॉन्फिडेंस आपका नेक्स्ट लेवल जाएगा। सो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मैंने अभी आपको बताया बच्चा लोग, उस पर क्लिक करिएगा, सो नीट कोड लगाइएगा एंड हमारे Crash Course को जरूर ज्वाइन करिएगा, ठीक है। अब आपसे मुलाकात करेंगे कल, लेकिन हमारा चैनल अर्ली मॉर्निंग से ही मेहनत आपके लिए कर देता है चालू। सुबह आठ बज के पैंतालीस मिनट पर रजनी मैम की क्लास लगेगी बच्चा लोग, जो आपको बहुत बेहतरीन तरीके से बायोलॉजी पढ़ाएंगी। उसके बाद हमारे, अ, विनय सर आएंगे जो आपको क्लास ट्वेल्थ की फिजिक्स करा रहे हैं। मैं इलेवेंथ करा रहा हूँ, सर ट्वेल्थ। जैसे ही सर का ट्वेल्थ खत्म होगा मैं ट्वेल्थ में घुसूंगा, सर विल बी टेकिंग इलेवेंथ, है ना। तो हमारा रोटेशन चलेगा विनय सर के साथ इसी तरीके से। एंड देन आएंगे हमारी भूमिका मैम बॉटनी की क्लास के अंदर। देन आएंगे हमारे चार बजे ही उज्जवल पीयूष सर। उसके बाद आपकी प्यारी पहाड़ों वाली देवी मैया Meenakshi ma'am, and at the end your Baba S S P, and हम सभी के बाद हमारे कैप्टन कूल यानी महेंद्र सिंह धोनी के फॉर्म में अरविंद भैया, तो उनकी मोटिवेशन सेशन भी जरूर सुनिएगा। So thank you so much my बच्चा पार्टी, लव यू ऑल, तहे दिल से आप सभी का शुक्रिया। You guys have been amazing वाला audience today. Thank you, bye bye, take care, love you all, thank you so much, bye bye, take care बच्चा लोग, see you all in the next class.